प्रभुता और अखंता अक्षूर रखूंगा। मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा। तथा मैं भाय या पक्षपात, अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार न्याय करूंगा। मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा, अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति अब्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवि कि ऐसा करना अप्रिक्षित हो मैं प्रतेक छाथ्वा अप्रतेक चरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपत लीप पद और घोपनियता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से ने रवाजवा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूं कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्ट्री से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनुभवी नेता हैं सर्गुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल दोहजार बीस में भाजपा प्रदेश के बाद अस्ताक्षर फिर जाके आशिरवाद लेंगे अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है भाजपा कोर्बा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नीता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूँगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विस है 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा। ईजिए विधाय के चुनाव हार गये ते लेकिन देखिये इस बार बड़ी जीत दर्च की और मंत्री पत्सेणा वाजी जा रहे हैं पार्टी में ओबिसिवर्ग का युवाद चेहरा है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चौधरी ने कई लेखनी एकारी किये जैसा कि राहूल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी राजवाडे मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंताकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना प्यक्षित हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंग भले ही पूरे कैबिनिट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है विश्वुदेव मंतरी बंडल है और लक्ष्मी राजवाडे एक लौती महिला मंतरी बन चुके हैं मंतरयपत की शपत उनों台 लेली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्री की अब ये मंत्री बनी है एक मात्र महिला विधायक है लक्षमी राजवारे जो धाई महीने पहले टिकट मिला था इनको धाई महीने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्ष्मी राजवाडे भटगाओं विधानसबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस्य रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष भी रही और 2020 में जिला पंचायत सदस्य, 2023 में भटगाओं से विधायक और अब मंतिपत की श्री टंकराम वर्मा मैं टंकराम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखंड़ता अक्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्छपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं तंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषए 36 राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत ले चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुके हैं आजनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया से मिश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हरश और के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्री पत्की और गोपनियता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हरी चुंदन से आश्रवात लेते हु और राहुल जितने भी नौ विधायत थे मंत्री बन चुके हैं अब बिलकुल जाहिर से बात है जिन माननी राजपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात हुआ और शपत गहन समारो संपन हो चिका है जैस्वाल इस्वर की अक्चुम रखूंगा मैं 36 गराज के मंत्री के रूप में अपने करतब्यों का सुध्धा पुर्वक्त और सुध्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सिवधान और वीधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के समर्ख निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्याच अथवा प्रत्याच रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री पत्ति पद और गोपनीता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं वाडित जो रुद्योग मंत्राले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुवात की है 2015 में से कारिता संस्क्रिती और परियर्टन मंत्री भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरण की उपाध्यक्ष भी रहे और अब एक बार पिर इन्होंने भाचपा सबकार में भाचपा कारिकाल में मंत्री पत्की शप अथली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आभी इकसी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चिने गए हैं 2003 में पहली बार विधायक बढ़े हैं बस्तर का बड़ा चेरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची सरद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का स्तरद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करत्वयों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं परत्यच्छ अपरत्यच्छ रूप से संसुझित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री हो गया कांशा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसू चिजाती विकास पुछड़ा वरग और अल्प संख्यक विकास लोक स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने समाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा करमाग लखनलाल देवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसभा सीट से ही विधायक चने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक ब मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूँ कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीश रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और खंता अक्षूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्योग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की अनुने शपतली पद और घोपनी अता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से ने रवाज़ा गया है 2005 में जैसा कि राहुल बता रहे थे कोर्बा नगर निगम के महापौर भी रहे चतीजकर भाज़पा के उपाध्यक्ष भी रहे है पारशत से राजनीती की शुरुवात इनों ने की है अकांग्षा और अब छटवा क्रमाद श्याम विहारी जैस्वार करेंगे इक्स्कुल्सिव तस्वीर हैं हम आपको दिखा रहे है आई भी से पूड़ी पोर पर साय मंत्रीच करने के लिए यहाँ उपस्थित है निवेदन है कि किर्पिया मंत्री गणों को पद एवं गुपनीता की शपत गहन कराएं श्री भृजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भृजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल मंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है राइपर दक्षिन सीथ से लगा थार जित पर आपे रहे हैं एमकॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा स्थापिक भारत के सद्धान के पती सद्धी सद्धार लिष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अकंड़ता अक्षून रखूँगा मैं 36 गर राट्य के बनवी के रुप में अपने कर्तवियों को सद्धा पुपत और सुझ अंत्य करण्चे निवहन करूँगा जाता मैं भै या पच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अटवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तबत के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संचुकितिया प्रकट नहीं करूँगा पदर गोपनियता की शपत ब्रिजमोहन अग्रवाल ने ले ली कुशल रन्नीत कार और पंदरा साल से मंत्री और 1990 से लगातार विधायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर तक यह अप्चारिक्ता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्यपाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब आजपा सर्कार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि मैं विधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के प्रती सची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता असुचन रखूंगा मैं 36 गर राजी के मंत्री के रुप में अपने करतब्यों का सरधा पुरवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के नुसार नय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठा से परतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राजी के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतबियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अथ्वा आपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादर गोपनियता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभो आदिन कल्यान, राज्या, सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र, विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्राले सम्हाल चुके हैं और आप पादर गोपनियता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं भाजपास सरकार में भी क्यावरेंट मंत्री रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे, लेकिन देखिए, 2023 में फिर से उसी सीट से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भाजपास सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की तरुपता और अखंता अक्चुम रखूँगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूँगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूँगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सहे 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार्ट के लिए लाय जाएगा अथ्वा मुझे जियात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तवीयों के समरक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छीत हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा प्रत्यक्ष रुप से संसुचित या प्रगर्ट नहीं करूँगा अपने भी मंत्री पत्ति पद और गुपनिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंत्राले समाला है सरपंग से राजनीती की शुरुआ की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंत्री भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्यक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाजपा सबकार में भाजपा कारिकाल में मंत्री पत्की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा इस सबाब एक सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगें के लिए गुरु रुद्र कुमार को हराकर ये विधायक चुने गए है दोहजार तीन में पहली बार विधायक बड़ा श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखनता अच्छुन रखूँगा मैं छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का स्तरधा पुरुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पचपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छ अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब यह भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबनेट मंत् 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चुनाओ जीते और श्री लखनलाल देवांगन मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीस रधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्षूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अप्रिक्षित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचीत या प्रगट नहीं करूँगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनियता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाज़ा गया है 2005 में जैसा के राहुल बता रहे थे कोर्बा नगर निगम के महापौर भी रहे चतीजकर भाजपा के उपाध्यक्ष भी रहे है पार्शत से राजनीती की शुरुवात इन्होंने की है आकांग्शा और अब छटवा क्रमांग श्याम बिहारी जैसवाल का होगा फिलाल राज्यपाल से वो मिल रहे हैं पैर शुकर उन्होंने आशिरवाद लिया श्री श्याम बिहारी जैसवाल मैं स्याम बिहारी जैसवाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अन्ता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूँ कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं कर चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनुबवी नेता हैं सरगुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश का आशिरवाद लेंगे अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है तो भाजपा कोर्बा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चहरे सर्गुजा संभाग का प्रतनिद्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले च श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सुनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन धंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसी लिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलंग की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुच रहे है राजवाड़ अब इस कैबिनित में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए OBC चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी राजवाड़े मैं मैं लक्षमी राजवाड़े इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक और सुध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षी थो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे कैबिनेट में एक मातर महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है और इनोंने कहां भी जब ये राम मंदर गई दर्शन करने के लिए कि मैंने आज भगवान राम से शक्ती मांगी है और देखिए उसका एक अंदास भी आज देखने को मिला और कितना खास हो जाता है विश्रुदेव मंतरी बंडल है और लक्षमी राजवारे एक लौती महिला मंतरी बन चुकी है मंतरी पत की शपत उन्होंने ले ली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्री की अब ये मंतरी बनी है एक मातर महिला विधायक है लक्षमी राजवारे जो धाई महिने पहले टिकट मिला था इनको धाई महिने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्षमी राजवारे भटगाओं विधानसबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस से रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष भी रही और 2020 में जिला पंचायत सदस से 2023 में भटगाउसे विधायक और अब मंत्री पत की शपत और अब दौवे मंत्री को बुला जाएगा टंकराम वर्मा मैं तंकरा वर्मा इस्वर की सबत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के स्विधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रवता और अखंडता अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अन्ता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषए 36 राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है वाग गई तो जिन मंत्रीयों की पीए रहे चुके हैं आजनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कराए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान के आ गया ये विश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हरशन लास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशबाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंक राम वर्मा ये भी मंत्री पत्की और गोपमेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हरी चुंदन से आशिरवा के लिए क्या आपकी अनुमती है कि महोदे आज का कारिक्रम समात्थ हुआ और शपत गहन समारो संपन्हों इस्क्लूसिव तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र मौचूद हैं सियम विश्णु देव साय और बस अब शपत गहन समारों की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जो है मंत्री पत से नवाजा जा रहा है अब वो शपत ग्रहन करेंगे एक्स्कूसिव तस्वीरे आप दिखा रहे हैं हम आपको दिखा रहे है आई बीसी 24 पर साय मंत्री लिजा रही है अनुमती लि के लिए यहां उपस्थित है निवेदन है कि कृपिया मंत्री कणों को पद एवं गुपनीता की शपत ग्रहन कराए श्री ब्रिजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर ब्रिजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक बिधायक है 15 साल मंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रम पर उनका नंबर है कि राई पूर्दक्षिन सीफ से लगातार चित कर आपे रहे हैं कौम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा इस्थापि भारत के सधान के प्रती सथी सद्धा और लिष्टा रखूंगा मैं भारत की क्रमूता और अखंडता अंचुन रखूंगा मैं 36 राट्री के ब्रभी के रूप में अपने कर्तव्यों को सध्धा पुद्वत और सुर्ज अंत्य करेंशे करूंगा तथा मैं भै या सचपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा अजिके मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्वत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्र अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचाजर तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्यमंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब भाजपा सरकार में चौथी बार की बी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे किंती मैं राम विचार नेताम सत्त निष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूँ कि मैं विधित वारस थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सरधा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुचन रखूँगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतब्यों का सरधा पुरवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा तो था मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी प्रकार के लोगों के प्रति समिधान और विधी के नुसार नयाय करूँगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गड़ राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्थिया बेक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रुप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनियता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभो आदिन कल्यान, राज्य, सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र, विकास, बिधी, जल, संसाधन तमाम मंत्रा ले सम्हाल चुके हैं और अब पादवर गोपनियता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे, लेकिन देखिए 2023 में फिर से उसी सीव से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भादवर सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांगशा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निश्चा रखूंगा मैं भारत की तरुपता और अखंता अक्चुम रखूंगा मैं श्रीशगर राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सद्धा पुर्वक और सुद्ध अंधिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सद्धान और वीधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के समवर्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा प्रत्यक्ष रुप से संसुचित या प्रगर्ट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री पत्ति पद और गुपनिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंत्राले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुवात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंत्री भी रहे अनुसुची जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्भक्ष भी रहे और अब एक बार पिर इन्होंने भाजपा सक्कार में भाजपा कारिकाल में मंत्री पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यब जी का होगा सुब आभी इकसी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए है दोहजार तीन में पहली बार विधायक बश्यब श्री केदार कश्यब बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यब इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची सरद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का स्तरद्धा पुर्वक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छ अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब यह भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा कर्मा लखनलाल दिवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसभा सीट से ही विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधा नरायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और श्री लखनलाल देवांगन मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूँ कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीस रधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखन लाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत्ति उन्होंने शपत लीप पद और घोपनीता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्वा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बढ़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत्से ने रवाजवा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतब्यों का सरद्धा पुरुवक्त और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नया करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूं कि जो बिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्ट्री से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनुबवी नेता है बिल्कुल सरगुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोरबा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश के बाद अस्ताक्षर फिर जाके आशिर्वाद लेंगे अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है भाजपा कोरबा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नीता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिन दित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूँगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं और सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एड्यूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Awards से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से नवाजी जा रहे है पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतुलन की बात कर रहे है कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीट कर रहे है ओपी चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुच रहे हैं उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्ष्मी राजवाडे मैं लक्ष्मी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुद्ध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना प्यक्षित हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंग भले ही पूरे कैबिनेट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है जात जाएगा जएक ल्श्मीराजवाडे जो डाई महींने पहले टिकत मिला था इनको भाई महीने पहले जो टिकत जारी किया गया था ति लक्षमीराजवाडे भटगाओं विधानस जबाग शेतर से पहली बार पर्षाइब सुरजपुर्ई जिला पंचायत की सदस्य रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष्वी रही और 2020 में जिला सबत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखंडता अक्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्छपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्रमिधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषए 36 राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवेश बैस के ये बड़ी बात है अजनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कराएं हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया से ये विश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर शरुलास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्री पत्की और गोपनेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हारी चुंदन से आशिरवाद लेते हुए और रहुल जितने भी नौव विदा करती है कि महोदे आज का कारेक्रम समात्थ हुआ और शपत गहन समारो संपन्हों इस्क्रूजिव तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्पर मौजूद हैं सीम विश्वुदेव साय और बस अब शपत गहन समारो की जो भी प्रक्रिया है व है अनुमती ली जा रहे है अपने पने पद तथा गोपनीता की शपत ग्रहण करने के लिए यहां उपस्थित है निवेदन हैं कि कृपिया मंत्री कणों को पद एवं गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री भृजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भृजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक हैं 15 साल मंत्री रहे हैं कि उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है कि द्राइपुर्दक्षिन से लगातार जित कर आते रहे हैं एमकॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा इस्थापि भालत के सद्धान के पती सद्धार लिष्टा रखूंगा मैं भारत की क्रमूता और अकंड़ता अंचुन रखूंगा मैं 36 गर राट्य के बनुदी के रूप में अपने कर्तवियों को सद्धार दुबत और सुझ अंत्य करेंचे निवहिन करूंगा ज़ता मैं भै या पच्छपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा पच्छपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय शत्तिसगार राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अट्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करूँगा पद और गोपनियता की शपत ब्रिजमोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रनीतकार और पंदरा साल से मंत्री और 1990 से लगातार विदायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांशर तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताप्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशरवाद लिया है और अब आजपा सर्कार में चौथी बार की बी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे किंती अपने कर्तब्यों का सर्धा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश की विना सभी परकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के नुसार नय करूँगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गर्राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अध्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के समयक निरुहन के लिए ऐसा करना प्यक्शीत हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनिता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभो आदिन कल्यान, राज्य सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्रा ले समाल चुके हैं और आप पादवर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इस वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापिद भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निश्टा रखूँगा मैं भारत की दरुपता और अखनता अक्चुम रखूँगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूँगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूँगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सहे 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार्ट के लिए लाय जाएगा अथ्वा मुझे याद होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्याच अथ्वा प्रत्याच रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अपने भी मंतरी पत्ति पद और गोफिता की शपत लेली है नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के में ले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुवाग की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इनोंने भाचपा सपकार में भाचपा कारिकाल में मंतरी पत किशा पतली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा क्रमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आभी क्सी बात है बड़ा दिन है दयालदास पहिल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए है दुहजार तीन में पहली बार विधायक बने श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्त्रद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्य अप्रत्यच्य रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब यह भी मंत्री हो गया कांचा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्ति आंत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा करमा लखनलाल दिवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसबा सीट से ही विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और अफिवाग करते हुए श्री लखनलाल दिवांगन मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूँ कि विधी के द्वारा इस्थापिक भारत के सविधान के प्रती सचीस रधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्षूर रखूंगा मैं 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अव्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्योग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक चाथवा अप्रतेक चरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपत ली पद और घोपनी अता की मेयर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाजवा गया है 2005 में जैसा के राहुल बता रहे थे कोर्बा नगर निगम के महा पौर भी रहे चतीजकर भाजपा के उपाध्यक्ष भी रहे है पार्शत से राजनीती की शुरुवात इन्होंने की है आकांग्शा और अब छटवा क्रमांग श्याम बिहारी जैसवाल का होगा फिलाल राज्यपाल से वो मिल रहे हैं पैर शुकर उन्होंने आशिरवाद लिया श्री श्याम बिहारी जैसवाल मैं स्याम बिहारी जैसवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूं कि जो भिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं परत्यक्ष अथवा अपरत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं के मिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नेता है सरगुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोरबा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश काय समिती के अब साथ में पर ओपी चौ सरगुजा संभाग का प्रत्रिन दित्व अब ये भी करेंगे मनेदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाजपा भी सनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विस है 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा चलियो ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रहबित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बड़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाये के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुच रहे हैं अब इस कैबिनित में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुन ही का है और कलेक्टर रहते हुए OBC चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्ष्मी राजवाडे मैं मैं लक्ष्मी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक्त और सुध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षीत हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे कैबिनिट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है जो कि दाई महीने पहले टिकट मिला था इनको दाई महीने पहले टिकट जारी किया गया था आप लक्षमी राजवादे बट्गावों विधानसाबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस से रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष भी रही और 2020 में जिला पंचायक सदस, 2023 में भटगाउ से विधायक और अब मंत्री पत्की शपत की नहीं दिए श्री टंकराम वर्मा मैं तंकरा वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के स्विधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखंडता अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अन्ता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषए 36 राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है वाग कई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुके हैं आजनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कराए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान के आ गया अब बिल्कुल जाहिर से बात है जिन माननी राज़पाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात हुआ अब अनुमती ली जा रहे है कारिक्रम करने के लिए क्या मुझे आपकी अनुमती करने के लिए यहां उपस्थित निवेदन हैं की कृपिया मंत्री कणों को पद एवं गोपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री ब्रिजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर ब्रिजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक हैं 15 साल बंकरी रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है मैं विधी द्वारा इस्थापि भारत के सद्धान के पती सद्धार लिष्टा रखूंगा मैं भारत की क्रमूता और अखंड़ता अंचुन रखूंगा मैं 36 गर राट्य के बंदी के रुप में अपने कर्तवियों को सद्धा पुपत और सुझ अंत्य करेंचे निवहिं करूंगा तका मैं भै या सच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं ब्रिजमोहन अग्रवाल इस्वर की सपत लेता हूं कि जो विसए 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जायेगा अत्वा मुझे घ्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्षत्वा प्रत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करूँगा पद और गोपनियता की शपत ब्रिज मोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रनीत कार और 15 साल से मंत्री और 1990 से लगातार विदायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर जब तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब भाजपा सरकार में चौथे बार की भी मंत्री बन चुके है श्री रामविचार नेताम मैं रामविचार नेताम सत्य निष्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि मैं वीधित वारास थाफित भारत के समिधान के परती सची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की परभुता और अखन्ता असुचन रखूंगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने कर्टब्यों का सरदा पुरुवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश की विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और भी धी के नुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठा से परतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतबियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनियता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान राज्य सुग्री जेल सहकारिता पंचायत ग्रामिग्र विकास बिधी जल संसाधन तमाम मंत्रा ले सम्हाल चुके हैं और आप पादवर गोपनियता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं भाजपास सरकार में भी क्यामरेंट मंत्री रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चुनाओ हारे लेकिन देखिए 2023 में फिर से उसी सीव से चुनाओ जीते और अब एक बाद पाद सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की तरुपता और अखंता अक्चुम रखूंगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भय या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा जो भी सहे 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे व्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यच अथवा अप्रत्यच रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूंगा अब ये भी मंतरी पत की पद और गोपनीता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के में ले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुआत की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इनोंने भाचपा सबकार में भाचपा कारिकाल में मंतरी पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा क्रमान केदार कश्यप जी का होगा सब आब एक सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चिले गए है दोहजार तीन में पहली बार विधायक बड़ा श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के स्विधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवयों का स्त्रद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचीत हो मैं प्रत्यच्छ अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसू चिजाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोक स्वास्ति आंत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपूर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा करमाग लखनलाल देवांगन का होगा और फिर नरायनपूर विधानसभा सीट से ही विधायक चने गए हैं 2003 में पहली बार भानपूरी से विधायक ब मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूँ कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीश रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अभ्यक्ति अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्योग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनी अता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाजवा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक्त और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूं कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नहींता है बिल्कुल सरगुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोर्भा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भास्पा पदेश के बाद अस्ताक्षर फिर जाके आशिरबाद लेंगे अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है भास्पा कोर्वा जिला संगठन प्रभारी भी रह चुके हैं कदावर नीता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिन दित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही हैं ओपी भाईया भी सनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूँगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चली ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Awards से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीट से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलंग की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीट कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुंचे है राज़वार का अब इस कैबिनित में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए OBC चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी दाजवाडे मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक्त और सुध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूं कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षित हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे कैबिनेट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है और इनोंने कहां भी जब ये राम मंदर गई दर्शन करने के लिए कि मैंने आज भगवान राम से शक्ती मांगी है और देखिए उसका एक अंदास भी आज देखने को मिला और कितना खास हो जाता है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्ष्मी राजवारे एक लौती महिला मंत्री बन चुकी है मंत्रेपत की शपत उन्होंने लेली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्री की अब ये मंत्री बनी है एक मात्र महिला विधायक है लक्ष्मी राजवारे जो धाई महीने पहले टिकट मिला था इनको धाई महीने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्षमी राजवाडे भटगाओं विधानसबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस से रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष भी रही और 2020 में जिला पंचायत सदस से 2023 में भटगाओं से विधायक और अब मंत्री पत की मैं तंकरा वर्मा इस्वर की सबत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखंडता अक्षुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अन्ता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं तंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय छतिसगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंक राम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवेश बैस के हाँ ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुक के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंक राम वर्मा ये भी मंत्री पत की और गोपनिता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हरी चुंदन से आशिरवाद लेते हु अब बिल्कुल जाहिर से बात है जिन माननी राजपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिकरम समात हुआ और शपत ग्रहन समारो संपन उस्क्रूजव तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत पर मौजूद है सियम विश्णु देव साय और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जो अनुमति करने के लिए यहाँ उपस्थित है निवेदन है कि किर्पिया मंत्री करनों को पद एवां गुपनीता की शपत ग्रहन कराए श्री बृजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भृजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल बनक्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है तुनाय पूर दक्षिन सीथ से लगातार चित करा आपे रहे हैं एमकॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा स्थापिक भारत के सधान के प्रती सथी सद्धा और लिष्टा रखूँगा मैं भारत की क्रभूता और अखंडता अंचुन रखूँगा मैं सब्सक्राइब के रूप में अपने कर्दव्यों को सध्धा पुबत और सुझ अंत्य करण्चे निवहन करूँगा जाता मैं भै या सच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय चतिसगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्वत के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं कर पादर गोपनियता की शपत ब्रिज मोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रन्नीत कार और पंद्रा साल से मंत्री और 1990 से लगातार विडायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर जब तक यह अप्चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताप्शर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब आजपा सर्कार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेता में किंती मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूँ कि मैं विधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सरधा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुष्ण रखूँगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने कर्तब्यों का सरधा पुरवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी परकार के लोगों के प्रति सविधान और भीधी के नुसार नयाय करूँगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठात से परतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के समयक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आप परत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा अग्यात अधिन कल्यान राज्य सुग्री जेल सहकारिता पंचायत ग्रामिग्र विकास विधी जल संसाधन तमाम मंत्रा ले सम्हाल चुके हैं और आप पादर गोपनिता के शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे लेकिन देखिए 2023 में फिर से उसी सीट से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भाजपास सरकार में मंत्री पत की शपत ली चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूं कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की दर्वता और अखनता अक्चुम रखूंगा मैं चतिसगर राज के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का सद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सद्धान और वीधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथ्वा मुझे याद होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा प्रत्यक्ष रुप से संसुचित या प्रगर्ट नहीं करूँगा अपने भी मंत्री पत्ति पद और गोप्रिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंत्राले समाला है सरपंच से राजनीती की शुरुवात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंत्री भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्यक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाजपा सबकार में भाजपा कारिकाल में मंत्री पत्की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यब जी का होगा सब्सक्राइब करने लिए कि अब एक सी बात है बड़ा दिन है दयालदास पहिल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हराकर ये विधायक चुने गए है दोहजार तीन में पहली बार विधायक बने श्री केदार कश्यब बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यब इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा मैं छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का स्तरद्धा पुर्वक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूंगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री की रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छ अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूंगा अब यह भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन फिर लखनलाल दिवांगन का होगा मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूँ कि विधी के द्वारा इस्थापिक भारत के सविधान के प्रती सचीश रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्षूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के भीना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार न्याई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अव्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनियता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय यह लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से ने रवाजवा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नया करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूं कि जो बिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं कर चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनुबवी नेता हैं सर्गुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कर आए श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश का अस्ताक्षर फिर जाके आशिर मेरे सर्गुजा संभाग का प्रत्रिन दित्व अब ये भी करेंगे मनेदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विस है 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलियो ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रहाबित इलाके को इनोंने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बड़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशरवाद लेने के लिए पहुच रहे हैं अब इस कैबिनित में एक मात्र जो महिला है मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंतरकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती, सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षीत हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे कैबिनिट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्षमी राजवारे एक लौती महिला मंत्री बन चुकी है मंत्री पत की शपत उन्हों ने ले ली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्री की अब ये मंत्री बनी है एक मात्र महिला विधायक है लक्षमी राजवा और दोहजार बीस में जिला पंचायक सदस्य, दोहजार तईस में भटगाउ से विधायक और अब मंत्री पत की शपत की बोने नहीं हुआ। सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रगुता और अखण्णता अच्छुन्य रखूंगा। मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा। तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती शमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा। मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय छत्यसकर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा। चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुके हैं जुनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कराएं हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया सियम विश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर शरुलास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा यह भी मंत्री पत्की और गोपनियता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हारी चुंदन से आशिरवाद लेते हुए और राहुल जितने भी नौव पुशित करने के लिए क्या आपकी अनुमति है कि महोदे आज का कारिक्रम समात्थ हुआ और शपत ग्रहन समारो संपन उस्क्रूसिव तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र पर मौजूद हैं सियम विश्णू देव साय और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक मंत्री पत से नवाजा जा रहा है अब वो शपत ग्रहन करेंगे एक्स्क्रूसिव तस्वीरे हैं हम आपको दिखा रहे हैं आई बीसी 24 पर साय मंत्री ली जा रहे है अनुमती ली जा रहे है मंत्री गण अपने पत तथा गुपनीता की शपत ग्रहन करने के लिए यहां उपस्थित हैं निवेदन है कि खिर्पिया मंत्री गणों को पद एवां गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री ब्रिजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर व्रिजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल बंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है राइपर दक्षिन सीथ से लगातार चित कर आपे रहे हैं एमकॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा स्थापिक भारत के सद्धान के पती सथी सद्धा और लिष्टा रखोंगा मैं भारत की क्रमूता और अखंड़ता अंचुन रखोंगा मैं 36 गर राचिके ब्रभी के रुप में अपने कर्तवियों को सद्धा पुद्वत और सुझ अंत्य करण्चे निप्वहिं करूँगा तता मैं भै या सक्षपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसान न्याय करूँगा अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसान न्याय करूँगा मैं ब्रिजमोहन अग्रवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसए 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तबत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करूँगा अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर तक यह और चारिक्ता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब भाजपा सरकार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुलजे हुए नेतामे किन्ती मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि मैं विधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुचन रखूंगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने कर्तब्यों का सरदा पुरुवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश की विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के नुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठा से प्रतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतबियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनियता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्य सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिगर विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्रा ले सम्हाल चुके हैं और आप पादवर गोपनियता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं श्री दयालदास पगेल मैं दयालदास पगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की दर्वता और अखनता अक्चुम रखूंगा मैं चतिसगर राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सद्धान और वीधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथ्वा मुझे जयात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकी ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के समरक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्याच अथवा प्रत्याच रुप से संसुचित या प्रगर्ट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्रीपत की पद और गोपनिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंत्राले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुआत की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंत्री भी रहे अनुसुची जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार पिर इन्होंने भाजपा सक्कार में भाजपा कारिकाल में मंत्री पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आप इकसी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए है दुहजार तीन में पहली बार विधायक बने श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा मैं छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्य का स्त्रद्धा पुर्वक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूंगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं परत्यच्च अपरत्यच रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूंगा अब ये भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसू चित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा कर्मा लखनलाल दिवांगन का होगा बिल्कुल और फिर नरायनपुर विधानसभा सीट से ही विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी स से विधायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और श्री लखनलाल दिवांगन मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीस रधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधिक अंसार नियाई करूंगा मैं लखन लाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अप्रिक्षित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत्ति उन्होंने शपत ली पद और घोपनीता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बढ़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाजवा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतब्यों का सरद्धा पुरुवक्त और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूं कि जो बिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं परत्यक्ष अथवा अपरत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं के मिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नेता है सरगुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोरवा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश काय समिती के अब सात्में पर ओपी च चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिन दित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाजपा भी सुनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चली ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रवाबित इलाके को इन्होंने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Awards से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे है कि अनुभाव के साथ युवा जोष तो उस युवा जोष को लीट कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुंचे है राज़वार बिर्ट में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी राजवाडे मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक और सुध अंताकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षीत हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे कैबिनिट में एक मातर महिला हो लेकिन आत्म विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है और इनोंने कहा भी जब ये राम मंदर गई दर्शन करने के लिए कि मैंने आज भगवान राम से शक्ति मांगी है और देखिए उसका एक अंदास भी आज देखने को मिला और कितना खास हो जाता है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्ष्मी राजवारे एक लौती महिला मंत्री बन चुकी है मंत्रइपत की शपत उन्हों ने ले लिए भठगाओ से से पहली बार की विधाय ग seit सहते कम उम्र die अ bubbly कि लख मिए बात्गाओं सबाक शेत्र से पहली बार की विधाये सुरजपुर जिला पंचाय कि सदस से रही है पाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष्वी रही और 2020 में जिला पंचायक सदस्य 2023 में भटगाउं से विधायक और अब मंत्री पत्की शपत और नवे मंत्री को बुलाया जाएगा टंक राम वर्मा कि मैं कि मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सबत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखंड़ता अक्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्छपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्रमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषए 36 राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने करतवियों के संव्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंक राम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवेश बैस के हाँ ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुक के साथ इनके जो जतने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंक राम वर्मा ये भी मंत्री पत की और गोपनेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्व भूशन हरी चुंदन से आशिरवाद लेते हुए और रहुल जितने भी नौ विधायट थे अब मंत्री बन चुके हैं अब बिल्कुल जाहिर से बात है जिन माननी राजपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात हुआ और शपत गहन समारो संपन हो इस्क्रूजव तस्वीरे राजपाल विश्पर भूशन हरीचंदर और उनके साथ मंत्र पर मौचूद हैं सीम विश्णू देव साय और बस अब शपत गहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जो महोदे मंत्री कन अपने पद तथा गोपनीता की शपत ग्रहन करने के लिए यहां उपस्थित निवेदन है कि कृपिया मंत्री कनों को पद एवं गोपनीता की शपत ग्रहन कराए श्री भृजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भृज मुहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल मंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है तुनाय पूर्दक्षिन सिर्थ से लगातार जित कर आपे रहे हैं मैं कौम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा स्थापिक भारत के सध्धान के पती सथी सद्धा और लिष्टा रखूंगा मैं भारत की क्रभूता और अखंड़ता अख्शून रखूंगा मैं 36 गया राकिके बनवी के रूप में अपने कर्दवियों को सध्धा पुबत और सुझ अंत्य करण्चे निवहिन करूँगा ज़ता मैं भै या पच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा पच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय शत्तिसगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्वत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं कर पाद और गोपनियता की शपत ब्रिजमोहन अग्रवाल ने ले ली कुशल रन्नीतकार और 15 साल से मंत्री और 1990 से लगातार विदायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताप्शर की अब देखिए मिल रहे हैं राज जेपाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब आजपा सरकार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे किंती मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि मैं विधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता असुष्ण रखूंगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतब्यों का सरधा पुरवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी प्रकार के लोगों के प्रति समिधान और विधी के नुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेख्तिया तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्म्यक निरूहन के लिए ऐसा करना बेख्छी थो मैं परत्यक्ष अथवा आपरत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूंगा पादवर गोपनिता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभो आदिन कल्यान, राज्य सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्राले सम्हाद चुके हैं और आप पादवर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की दुपता और अखनता अक्चुम रखूँगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का सुध्धा पुर्वक और सुध्ध अंदिकरण से निर्वान करूँगा तथा मैं भै या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सद्धान और वीधी के अंसार नियाई करूँगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार्ट के लिए लाय जाएगा अथ्वा मुझे याद होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अपने भी मंतरी पत्ति पद और गुप्रिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के में ले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुवाग की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाजपा सबकार में भाजपा कारिकाल में मंतरी पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आभी क्सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार विधायक बेश्यप श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का स्त्रद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छा अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब यह भी मंत्री हो गया कांचा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्ति आंत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा करमा लखनलाल दिवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसभा सीट से ही विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और अभी वाग श्रीक लखनलाल दिवांगन मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूँ कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीस रधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंतरी के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्छपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अव्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा लकनलाल दिवांगन भी मंतरी पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनी अता की मेयर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंतरी पत की शपत ले रहे हैं कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंतरी जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंतरी पत से नहीं रवाजवा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नया करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूं कि जो भिसे 36 गड़ राज्य के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं चलिए श्याम बिहारी जैसवाल भी अब मंतरी हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्टी से मिस्सी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नेता है सरगुजा संभाग से एक और मंतरी मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैसवाल भाजपा कोरवा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे सा पदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिन दित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सुनाई दिये मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूँगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विस है 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलि यह ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रहाबित इलाके कोईनोंने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से ना वाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुंचे है राज़वार के में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चौधरी ने कई उलेखनिये कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी राजवाडे मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक्त और सुद्ध अंतरकरण चे निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षी थो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी भले ही पूरे कैबिनेट में एक मातर महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है जब ये राम मंदर गई दर्शन करने के लिए कि मैंने आज भगवान राम से शक्ति मांगी है और देखिए उसका एक अंदास भी आज देखने को मिला और कितना खास हो जाता है विश्रुदेव मंतरी बंडल है और लक्ष्मी राजवारे एक लौती महिला मंतरी बन चुकी है मंतरी पत की शपत उन्होंने लेली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्रिकी अब ये मंतरी बनी है एक मात्र महिला विधायक है लक्ष्मी राजवारे जो धाई महिने पहले टिकट मिला था इनको धाई महिने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्षमी राजवाडे भटगाओं विधानसबाक शेत्र से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस से रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष्वी रही और 2020 में जिला पंचायत सदस से 2023 में भटगाओं से विधायक और अब मंतिपत की शपत और अब नवे मंतिरी को बुला जाएगा टंकराम वर्मा जी को श्री टंकराम वर्मा मैं टंकराम वर्मा इस्वर की सबत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखण्डता अख्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंतिरी के रूप में अपने करतब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्रमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषए 36 राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंक राम वर्मा भी मंत्रीपत की शपत ले लिए और अकांग्षा यह आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप यह उनके पीए रहे हैं और आज मंत्रीपत की रवीश बैस के हां यह बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुके आजुनी के साथ मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया सियम विश्णुदेव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर शरुलास के साथ इनके जो जितने भी सकते परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्रीपत की और गोपनेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हरी चुंदन से आशिरवाद लेते हुए और रहुल जितने भी नौव परिशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात्थ हुआ और शपत ग्रहन समारो संपन्य उस्क्रूसिव तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र पर मौजूद है सिम विश्णू देव साय और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक मंत्री पत से नवाजा जा रहा है अब वो शपत ग्रहन करेंगे एक्स्क्रूसिव तस्वीरे हैं हम आपको दिखा रहे हैं आईबसी 24 पर साय अनुमती ली जा रहे है अनुमती ली जा रहे है यहां उपस्थित है निवेदन है कि कृपिया मंत्री कणों को पद एवं गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री भ्रिजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भ्रिजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल बनती रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है राइपर दक्षिन सीथ से लगा था जित पर आपे रहे हैं एम कौम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा इस्थापि भारत के सद्धान के पती सथी सद्धा और लिष्टा रखूँगा मैं भारत की क्रमुता और अखंड़ता अंचुन रखूँगा मैं 36 गर राचिके बनदी के रूप में अपने कर्तवियों को सद्धा पुद्वत और सुझ अंत्य करेंचे निपहिन करूँगा तता मैं भै या सचपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा पुद्वत अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय चतिसगार राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं पद और गोपनियता की शपत ब्रिज मोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रन्नीतकार और 15 साल से मंत्री और 1990 से लगातार विधायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब भाजपा सरकार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे किंती मैं राम विचार नेताम सत्त निष्ठा से परतिज्यान करता हूँ कि मैं विधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के परती सची सरधा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की परभुता और अखंता असुष्ण रखूँगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतब्यों का सरधा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा तो था मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के नुसार नयाय करूँगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतबियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनियता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्या, सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिगर विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्रा ले सम्हाल चुके हैं और आप पादवर गोपनियता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं भाजपास सरकार में भी क्याबरेंट मंत्री रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे, लेकिन देखिए, 2023 में फिर से उसी सीव से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भाजपास सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की तरुपता और अखंता अक्चुम रखूँगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूँगा तथा मैं भै या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूँगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार्ट के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे याथ होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के समर्वक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्याच अथवा प्रत्याच रूप से संसुचित या प्रगर नहीं करूँगा अब ये भी मंतरी पत्ति पद और गुपनिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुवात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाचपा सबकार में भाचपा कारिकाल में मंतरी पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सब्सक्राइब एक सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चिले गए है दोहजार तीन में पहली बार विधायक बड़ा श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सच्ची स्रध्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा मैं छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्तरधा पुरुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पचपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छ अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसूचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोक स्वास्ति आंत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबनेट मंत्री रहे हैं, 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गएते लेकिन पच्वा कर्मा लखनलाल दिवांगन का होगा बिल्कुल और फिर नरायनपुर विधानसभा सीट से ही विधायक चने गए हैं, 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने, 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जी और श्री लखनलाल दिवांगन मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और खन्ता अप्षूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनियता की मेयर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाजवा गया है 2005 में जैसा के राहूल बता रहे थे कोर्बा नगर निगम के महापौर भी रहे चतीजकर भाजपा के उपाध्यक्ष भी रहे हैं पारशत से राजनीती की शुरुवात इन्होंने की है अकांग्षा और अब छटवा क्रमांग श्याम बिहारी जैसवाल का होगा फिलाल राज्यपाल से हो मिल रहे हैं पैर शुकर उन्होंने आशिरवाद लिया श्री श्याम बिहारी जैसवाल मैं स्याम बिहारी जैसवाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूँ कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्ट्री से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नहींता है बल्कुल सरगुजा संब्वाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराई श्याम बिहारी जैस्वाल भाशपा कोर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाशपा किसान मौर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है तो भाशपा कोरवा जिला संगठन प्रभारी भी रह चुके है कदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके है श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सुनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूँगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ जो विस है 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथो अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलि ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसी लिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गए थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और मंत्री पत्से आवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलंग की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है ओपी चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुचे है राजवार में मात्र मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रधा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रध्धा पूर्वक और सुध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षी थो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी बले ही पूरे कैबिनेट में एक मात्र महिला हो लेकिन आत्म विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है एक मात्र महिला विधायक है लक्ष्मी राजवाडे जो 3 मेंने पैले टिकेट मिला था इनको डाई महिने पहले जो टिकेट जारी किया गया था तो लक्ष्मी राजवाडे भडगाओं विधानसबाग शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस से रही भाजपाम महिला ओर्चा की लिध्यक्ष भी रही और 2020 में जिला पंचायत सदसी 2023 में भडगाओं से विधायक और अब मंत्री पत की शपत करूने नहीं श्री टंकराम वर्मा मैं टंकराम वर्मा इस्वर की सबत लेता हूँ कि मैं विधीद्वारा इस्थापीट भारत के समिधान के प्रती सची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखण्णता अख्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती शमिधान और विधी के अनुसार नियाएं करूंगा मैं तंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषए 36 राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंक राम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है अजनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया सिया मिश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर शरुलास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थ खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्री पत्की और गोपनेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हारी चंदन से आशिरवाद लेते हुए और राहुल जितने भी नौव विधायत थे मंत्री बन चुके हैं अब बिल्कुल जाहिर से बात है जिन माननी राजपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिकरम समात हुआ और शपत ग्रहन समारो संपन हो इस्क्रूसिव तस्वीरे राजपाल विश्व भूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र पर मौजूद हैं सियम विश्नु देव साय और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक मंत्री पत से नवाजा जा रहा है अब वो शपत ग्रहन करेंगे एक्स्क्रूसिव तस्वीरे आप दिखा रहे हैं हम आपको दिखा रहे हैं आपने पत तथा गोपनीता की शपत ग्रहन करने के लिए यहां उपस्थित निवेदन है कि कृपिya मंत्री कणों को बद एवं गोपनीता की शपत ग्रांड कराये श्री ब्रीज मोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर बृज मोहन अगरवाल उन्हें सुनव्य दीमे से आज तक विधायक है उन्पंदरा साल मंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है तुनाय पुर्दक्षिन सीथ से लगातार चित करा आपे रहे हैं मैं इन्होंने किया है मैं विधी द्वारा इस्थापिक भारत के सद्धान के पती सद्धी सद्धार लिष्टा रखूँगा मैं भारत की क्रभूता और अखंड़ता अख्शुन रखूँगा मैं 36 गर राटिके बनुदी के रुप में अपने कर्तवियों को सद्धा पुपत और सुझ अंत्य करण्चे निवहन करूँगा ज़ता मैं भै या पच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अट्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तबत के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करूँगा अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर जब तक यह और चारिक्ता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब हाजपा सर्कार में चौथे बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि मैं विधित वारा स्थापित भारत के समिधान के प्रती सची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता असुचन रखूंगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतब्यों का सरधा पुरवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश की विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और भीधी के नुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठात से परतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के समयक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा पादवर गोपनियता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्य, सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र, विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्राले समाल चुके हैं और आप पादवर गोपनियता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं भाजपास सरकार में भी क्यावरेंट मंत्री रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे, लेकिन देखिए 2023 में फिर से उसी सीर से चनाओ जीते और अब एक बाद फिर भाजपास सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांगशा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की दरुपता और अखनता अच्चुम रखूंगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अधवा मुझे याद होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतबियों के सम्रेक निर्वहन के लिए ऐसा करना है अपजित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा प्रत्यक्ष रुप से संसुचित या प्रगर्ट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री पत्ति पद और गोपनिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंत्राले समाला है सरपंच से राजनीती की शुरुआ की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंत्री भी रहे अनुसुची जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इनोंने भाचपा सबकार में भाचपा कारिकाल में मंत्री पत्की शपतली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आभी क्सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार विधायक बार श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का स्त्रद्धा पुरुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं परत्यच्छा अपरत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री हो गया कांचा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसू चिजाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोक स्वास्ति आंत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा करमा लखनलाल दिवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसभा सीट से ही विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और अभी वाग श्री लखनलाल दिवांगन मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीस रधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंतरी के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अव्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्योग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक चाथवा अप्रतेक चरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंतरी पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनी अता की मेर रहे हैं पात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंतरी पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंतरी जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंतरी पत से नहीं रवाजवा गया है 2005 में जैसा कि राहुल बता रहे थे कोर्बा नगर निगम के महापौर भी रहे चतीजकर भाजपा के उपाध्यक्ष भी रहे हैं पार्शत से राजनीती की शुरुवात इन्होंने की है आकांग्शा और अब छटवा क्रमांग श्याम बिहारी जैसवाल का होगा फिलाल राज्यपाल से वो मिल रहे हैं पैर शुकर उन्होंने आशिरवाद लिया श्री श्याम बिहारी जैसवाल मैं स्याम बिहारी जैसवाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूं कि जो भिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जब्कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार केमेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नेता है सरगुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेने है तो भाजपा कोर्बा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नीता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रिपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सुनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविंधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विस है 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे घ्यात होगा उशे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिछित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलि ये ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रहाबित इलाके को इनोंने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से ना वाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है ओपी चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुंचे है राजवार का अब इस कैबिनित में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चौधरी ने कई उलेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी दाजवाडे मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक्त और सुध अंताकरण चे निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूं कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षी थो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी भले ही पूरे कैबिनिट में एक मातर महिला हो लेकिन आप बिश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है और इनोंने कहा भी जब ये राम मंदर गई दर्शन करने के लिए कि मैंने आज भगवान राम से शक्ती मांगी है और देखिए उसका एक अंदास भी आज देखने को मिला और कितना खास हो जाता है विश्रुदेव मंतरी बंडल है और लक्ष्मी राजवारे एक लौती महिला मंतरी बन चुकी है मंतरेपत की शपत उन्होंने लेली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्रिकी अब ये मंतरी बनी है एक मातर महिला विधायक है लक्ष्मी राजवारे जो धाई मही ने पहले टिकट मिला था इनको धाई मही ने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्ष्मी राजवाडे भटगाओं विधानसबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस से रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष्वी रही और 2020 में जिला पंचायत सदस से 2023 में भटगाओं से विधायक और अब मंतिपत की और अब दवे मंत्री को बुलाया जाएगा टंकराम वर्मा जी को मैं टंकराम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधीद्वारा इस्थापिट भारत के सविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखण्डता अख्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषए 36 राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्रीपत की शपत ले लिए और अकांग्षा यह आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप यह उनके पीए रहे हैं और आज मंत्रीपत की रवेश बैस के हाँ यह बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुके आजुनी के साथ मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान के आगया सियम विश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर शरुलास के साथ इनके जो जितने भी समर्थ सकते परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्रीपत की और गोपनेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हरी चुंदन से आशिरवाद लेते हुए और राहुल जितने भी नौव वि पुशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात्थ हुआ और शपत ग्रहन समारो संपन उस्क्रूजव तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र पर मौजूद हैं सीम विश्णू देव साय और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक यहां उपस्थित हैं कि कि खृपिया मंत्री कणों को पद एवां गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री ब्रिजमोहन अगरवाल पहले क्रमान पर ब्रिजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक बिधायक है 15 साल बंक्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमान पर उनका नंबर है राइपर दक्षिन सीफ से लगा था जित पर आपे रहे हैं एमकॉम इनों ने किया है सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा कि मैं मैं ब्रिजमोहन अग्रवाल इस्वर की सपत लेता हूं कि जो विशय 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्म्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो मैं प्रत्यक्षत्वा प्रत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करूँगा पदर गोपनियता की शपत ब्रिजमोहन अग्रवाल ने ले ली कुशल रनीतकार और पंद्रा साल से मंत्री और 1990 से लगातार विधायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांशदर तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताप्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्यपाल और मुक्ष मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब आजपा सर्कार में चौथी बार की बी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे गिंती मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिज्यान करता हूँ कि मैं विधित वारस थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सर्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुष्ण रखूँगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतव्यों का सर्धा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा तो था मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी प्रकार के लोगों के प्रति समिधान और भीधी के अनुसार नयाय करूँगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गड़ राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतवियों के समयक निरोहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षित हो मैं परत्यक्ष अथ्वा आपरत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनियता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्या, सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र, विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंतराले सम्हाल चुके हैं और आप पादवर गोपनियता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं भाजपास सरकार में भी क्यावरेंट मंतरी रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे, लेकिन देखिए 2023 में फिर से उसी सीट से चनाओ जीते और अब एक बाद फिर भाजपास सरकार में मंतरी पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की तरुपता और अखनता अक्चुम रखूँगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूँगा तथा मैं भै या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और विधी के अंसार नियाई करूँगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सहे 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार्ट के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंतरी पत्ति पद और गुपनीता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के में ले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंग से राजनीती की शुरुआत की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार पिर इन्होंने भाचपा सबकार में भाचपा कारिकाल में मंतरी पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा कि अब इस बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर यह विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार विधायक श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्त्रद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगड राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छा अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब यह भी मंत्री हो गया कांशा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003 2008 2013 में भी रमन सरकार में क्याबनेट मंत्री रहे हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और श्री लखन लाल देवांगन मैं लखन लाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीश रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और खनता अप्षूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अभ्यक्ति अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनियता की मेयर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाजवा गया है 2005 में जैसा के राहूल बता रहे थे कोर्बा नगर निगम के महापौर भी रहे चतीजकर भाजपा के उपाध्यक्ष भी रहे है पारशत से राजनीती की शुरुवात इनों ने की है आकांग्शा और अब छटवा क्रमांग श्याम बिहारी जैसवाल का होगा फिलाल राज्यपाल से वो मिल रहे हैं पैर छुकर उन्होंने आशिवाद लिया श्री श्याम बिहारी जैसवाल मैं स्याम बिहारी जैसवाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूं कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना्य पेक्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नहींता है सरगुजा सम्हाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कर आए श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोर्वा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाश्पा किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाश्पा प्रदेश का अशिरवाद लेंगे अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है भाश्पा कोर्वा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नीता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही हैं ओपी भाईया भी सनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूँगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं मैं प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंते वाड़ा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों सब्सक्राइब ने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा तत्कालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में पीम एक्सिलेंस अवार्ट से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए इस बार बड़ी जीत दर्ज की और मंत्री पत्से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक मात्र जो महिला हैं उन्हें शपत लेना है अगला क्रमांग कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चौधरी ने कहीं लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी दाजवाडे मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रधा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रध्धा पूर्वक और सुध अंताकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवारे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षी थो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी भले ही पूरे कैबिनेट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है एक मात्र महिला विधायक है लक्ष्मी राजवाडे जो धाई महिने पहले टिकट मिला था इनको धाई महिने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्ष्मी राजवाडे भटगाओं विधानसबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सद रक्ष्वी रही और दोहजार बीस में जिला पंचाइप सदस्य, दोहजार तईस में भटगाउ से विधायक और अब मंत्री पत की शपत को नहीं नहीं नवे मंत्री को बुला जाएगा टंकराम वर्मा जी को श्री टंकराम वर्मा मैं टंकराम वर्मा इस्वर की सबत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखण्ड़ता अक्षुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं तंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय छतिसगर राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है तो जिन मंत्रीयों की पिए रहे चुके हैं आजनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलाउदा बाजार से जीत कर आये हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया अब बिल्कुल जाहिर से बात है जिन माननी राज़पाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात हुआ और शपत गहन समारो संपन हो इसक्लूसिव तस्वीरे राज़पाल विश्पभुशन हरीचंदर और उनके साथ मत्र मौचूद है सियम विश्नु देव साय और बस अब शपत गहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जो नहीं मंत्रि पत्त से नवाजा जा रहा है अब वो शपत गहन करेंगे एक्स्कूद तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं आए ऑब पनी पर तथा गोपनीता की शपत गहन करने के लिए यहां उपस्थित है निवेदन है कि कृपिया मंत्री गणों को पद एवं गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री ब्रिजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर ब्रिजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक बिधायक है 15 साल मंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है दनायपुर दक्षिन सीफ से लगातार चित पर आपे रहे है मैं कॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा इस थापिक भारत के सद्धान के पती सद्धी सद्धार लिष्टा रखूँगा मैं भारत की क्रमूता और अखंड़ता अख्शुन रखूँगा मैं 36 गर राचिके बनुदी के रुप में अपने कर्तवियों को सद्धार पुपत और सुझ अंत्य करण्चे निवहिन करूँगा ज़ता मैं भै या पक्षपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय 36 गर राज्यके मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्वत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्षत्वा प्रत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करूँगा पदोर गोपनियता की शपत ब्रिजमोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रन्नीतकार और पंद्रा साल से मंत्री और 1990 से लगातार विदायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अगांचर तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिए है अगर अब अब्हाजपा सवत्तार में चौथी बार की मंत्री बन चुक्या है श्री राम विचार नेताम आधिवासियों में सुल्जे हुए नेताम में गिंती राम उजगंघ सीट से वर्तमार सथ निष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूँ कि मैं विधित वारज थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सरधा और निश्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता असुचन रखूंगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने कर्तब्यों का सरधा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश की विना सभी परकार के लोगों के प्रति समिधान और भी धी के नुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठात से परतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा अब पादौर गोपनियता की शर्पत लेने के बाद हस्ताप्शर कर रहे हैं साल दोहजार तेरा में रामन उज्गन से चनाव हारे लेकिन देखिए दोहजार तेईस में फिर से उसी सीट से चनाव जीते और अब एक बार फिर भादपास सरकार में मंत्रीपत की शपत ली चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्शा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निश्टा रखूँगा मैं भारत की दर्वता और अखनता अक्चुम रखूँगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुध्धा पुर्वक और सुध्ध अंदिकरन से निर्वान करूँगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सद्धान और वीधी के अंसार नियाई करूँगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे व्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष एथवा प्रत्यक्ष रुप से संसुचित या प्रगर्ट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री पत्ति पद और गुपनिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंत्राले समाला है सरपंच से राजनीती की शुरुबात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंत्री भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्भक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाजपा सक्कार में भाजपा कारिकाल में मंत्री पत्की शपतली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यब जी का होगा सबाब एकसी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए है दोहजार तीन में पहली बार विधायक बने श्री केदार कश्यब बस्तर का बड़ा चेरा मैं केदार कश्यब इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची सरद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का स्तरद्धा पुरुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी विक्ति या विक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छ अप्रत्यच्छ रूप से संसोजित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री हो गया कांचा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसू चित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में काबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन फिर लखनलाल दिवांगन का होगा बिल्कुल और फिर नरायनपुर विधानसभा सीट से ही विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चुनाओ जीते और अब श्री लखनलाल देवांगन मैं मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज्य के मंतरी के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात, अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार न्याय करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गराज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अव्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्योग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपत लीप पद और घोपनियता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बढ़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से ने रवाजवा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुर्वक्त और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नया करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूं कि जो बिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्ट्री से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नेता हैं सर्गुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कर आए श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश के बाद हस्ताक्षर फिर जाके भाजपा कोर्बा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चेहरे सर्गुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एड्यूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बड़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुच रहे हैं अब इस केविनित में एक मात्र जो महिला है मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती, सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना प्यक्षित हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे कैबिनेट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्ष्मी राजवारे एक लौटी महिला मंत्री बन चुकी है लक्ष मिराजवारे ये टीकट जारी किय jin है तो लक्षमी राजवाडे भटगाओं विधानसबाक शेत्र से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस्य रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष्वी रही और 2020 में जिला पंचायत सदस्य, 2023 में भटगाओं से विधायक और अब मंतिपत की शप और अब नवे मंत्री को बुला जाएगा टंकराम वर्मा जी को अब छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति शमिधान और विधी के अन जी सेच्ष busy जरॉप में मेरे विछार के लिए लाया जायेगा अठ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी आधकात हो भैति या ब्हक्तियों को निर्वान के प्रत्यायक्ष और अप्रत्याक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्रीपत की शपत ले लिए और अकांग्शा ये आज जो शपत ले चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्रीपत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रीओं की पीए रहे चुके हैं आजुनी के साथ मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कराए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया सियम विश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर शणो लास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्रीपत की और गोपनेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हारी चुंदन से आशिरवाद लेते हुए और राहुल जितने भी नौव विधायट थे अब मंत्री बन चुके हैं अब बिलकुल जाहिर से बात है जिन माननी राजपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात हुआ और शपत ग्रहन समारो संपन्हों इस्क्रूशित तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र पर मौजूद है और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जो है मंत्री पत से नवाजा जा रहा है अब वो शपत ग्रहन करेंगे एक्स्कूसिव तस्वीरे हैं हम आपको दिखा रहे है आई बीसे पुणिपोर पर साय मंत्री प्रक्राइब अपने पत तथा गोपनीता की शपत ग्रहन करने के लिए यहां उपस्थित है निवेदन है कि कृपिया मंत्री कणों को पत एवा गोपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री भृजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भृजमोहन अगरवाल 1990 से आच तक बिधायक है पंद्रा साल बंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है राइप रदक्षिन सीर्थ से लगा था जित कर आपे रहे हैं एमकॉम इनों ने किया है पच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसान नयाय करूँगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसाय 36 राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करूँगा पद और गोपनियता की शपत ब्रिजमोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रन्नीटकार और पंदरा साल से मंत्री और 1990 से लगातार विधायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर जब तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताप्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्यपाल और मुक्ष मंत्री से उन्हें आशिरवाद लिया है और अब आश्पा सरकार में चौथी बार ही भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे गिंती मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिज्यान करता हूँ कि मैं विधित वारस थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सरधा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुचन रखूँगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतब्यों का सरधा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा तो था मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी परकार के लोगों के प्रति समिधान और विधी के नुसार नयाय करूँगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतबियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनिता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्य सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिगर विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्रा ले सम्हाल चुके हैं और आप पादवर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की तरुपता और अखनता अक्चुम रखूंगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का सुध्धा पुर्वक और सुध्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार्ट के लिए लाय जाएगा अथ्वा मुझे याद होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्याच अथ्वा प्रत्याच रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंतरी पत्ति पद और गुपनिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुवात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार पिर इनोंने भाजपा सबकार में भाजपा कारिकाल में मंतरी पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आभी क्सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगील के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए है दुहजार तीन में पहली बार विधायक बार श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्य का स्त्रद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छा अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा करमांग लखनलाल दिवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसवा सीट से ही विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और श्री लखनलाल दिवांगन मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूँ कि विधी के द्वारा इस्थापिक भारत के सविधान के प्रती सचीस रधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्षूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंतरी के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधिक अंसार नियाई करूंगा मैं लखन लाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अव्यक्तियों को तब के सिवाय जबकी ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्योग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंतरी पत की उन्होंने शपत ली पद और घोपनी अता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंतरी पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंतरी जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंतरी पत से नहीं नवाज़ा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंड़ता अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का सरद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नया करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूँ कि जो बिसे 36 गड़ राज्य के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं चलिए श्याम बिहारी जैसवाल भी अब मंतरी हो गए पड़े लिखे हैं के मिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नेता है बिल्कुल सर्गुजा संभा से एक और मंतरी मनेंदगर से जीत कराई श्याम बिहारी जैसवाल भाजपा कोर्वा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश के बाश्ताक्षर फिर जाके आशिक बाद लेंगे अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है तो भाजपा कोर्वा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रतनिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की श पते डिएंट उपी चौधरी इस उपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा जिस थापीट भारत के सविधान के प्रती सच्टी स्रद्धा और निष्ठा रखुंगगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रहबित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Awards से नवाजा गया था ये एक बहुत बड़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे है कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है ओपी चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुचे है राजवार के अब इस गैबिनित में एक मात्र जो महिला है मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रधा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रध्धा पूर्वक और सुद्ध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षीत हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे केबिनिट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप्विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्षमी राजवारे एक लौती महिला मंत्री बन चुकी है मंत्रेपत की शपत उन्हों ने ले ली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्रिकी अब ये मंत्री बनी है एक मात्र महिला विधायक है लक्षमी राजवा और दोजार बीस में जिला पंचायव सदस्य, दोजार तीस में भटगाउ से विधायक और अब मंत्री पत की शपत की और अब नवे मंत्री को बुला जाएगा टंकराम वर्मा मैं टंकराम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखण्णता अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्रमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय 36 राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने करतवियों के संभ्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंक राम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवेश बैस के हाँ ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुक के सब्सक्राइब के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुश्या बाट रहे थे आतशबाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंक राम वर्मा ये भी मंत्री पत्की और गोपनिता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हरी चुंदन से आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात हुआ और शपत गहन समारो संपन उस्क्रूशिव तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र पर मौचूद है सीम विश्णू देव साय और बस अब शपत गहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एकर तमाम विधायक जोने मंत्री पत से नवाजा जा रहा है अब वो शपत गहन करेंगे एक्स्कूद तस्वीरे हैं हम आपको दिखा रहे हैं आईबसे 24 पर साहे मंत्री कण अपने पद तथा गोपनीता की शपत ग्रहन करने के लिए यहां उपस्थित है निवेदन है कि कृपिया मंत्री कणों को पद एवं गोपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री भृजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भृजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल मंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है कि मैं विधी द्वारा इस्थापि भारत के सद्धान के पती सद्धार लिष्टा रखूँगा मैं भारत की क्रभूता और अखंड़ता अख्शून रखूँगा मैं 36 गया राकिके बनदी के रूप में अपने कर्दवियों को सद्धा पुर्वत और सुझ अंत्य करणचे जिवहिं करूँगा ज़ता मैं भै या पच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा पच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय शत्तिसगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अच्वा मुझे ग्याथ होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेछित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करूँगा पदर गोपनियता की शपत ब्रिज मोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रन्नीत कार और पंद्रा साल से मंत्री और निस सुनब्बे से लगातार विदायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अगांचर तक यह और चारिक्ता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब भाजपा सर्कार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे किंती मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिज्यान करता हूँ कि मैं विधित वारस थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सर्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुचन रखूँगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतब्यों का सर्धा पुरवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा तो था मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी परकार के लोगों के प्रति समिधान और विधी के नुसार नयाय करूँगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अथ्वा आपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे लेकिन देखिए दोhizar 23 में फिर से उसी सीच से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भादवर सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांग अकांग्शा द्यालदास बहेल का होगा श्री दयालदास बगेल मैं दयालदास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निश्चा रखूंगा मैं भारत की तरुपता और अखनता अक्चुम रखूंगा मैं 36 राज़ के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुध्धा पुर्वक और सुध्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज़ के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अपने भी मंतरी पत्ति पद और गुप्रिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के में ले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुवात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाचपा सबकार में भाचपा कारिकाल में मंतरी पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आभी किसी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार विधायक बड़ाइक कश्यप बस्तर का बड़ा चेरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवयों का स्त्रद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूंगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवयों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं परत्यच्छ अपरत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूंगा अब ये भी मंत्री हो गया कांचा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्ति आंत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा करमा लखनलाल दिवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसवा सीट से ही विधाइक चने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधाइक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और श्री लखनलाल दिवांगन मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीस रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनी अता की मेयर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाज़ा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक्त और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नया करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूं कि जो बिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नही करूंगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं के मिस्ट्री से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नेता है बल्कुल किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा कोर्वा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चहरे सर्गुजा संभाग का प्रतनिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सुनाई दिये मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूँगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिया ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन धंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रहाबित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से ना वाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है जैसे कि हम एक संतिलंग की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुचे है राजवार का अब इस के अबिनित में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी राजवाडे मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक्त और सुध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षीत हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी भले ही पूरे कैबिनिट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप बिश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है और इनोंने कहा भी जब ये राम मंदर गई दर्शन करने के लिए कि मैंने आज भगवान राम से शक्ती मांगी है और देखिए उसका एक अंदास भी आज देखने को मिला और कितना खास हो जाता है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्ष्मी राजवारे एक लौती महिला मंत्री बन चुकी है मंत्रेपत की शपत उनोंने लेली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्री की अब ये मंत्री बनी है एक मात्र महिला विधायक है लक्ष्मी राजवारे जो धाई महीने पहले टिकट मिला था इनको धाई महीने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्ष्मी राजवाडे भटगाओं विधानसबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस से रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष्वी रही और 2020 में जिला पंचायत सदस से 2023 में भटगाओं से विधायक और अब मंतिपत की और अब नवे मंत्री को बुलाए जाएगा टंकराम वर्मा जी को श्री टंकराम वर्मा मैं टंकराम वर्मा इस्वर की सबत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखण्डता अक्षुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती श्रमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय 36 राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्रीपत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्रीपत की रवेश बैस के हाँ ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुके चलिए आजनी के साथ मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान के आगया सियम विश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर शरुलास के साथ इनके जो जितने भी सम मंत्री बन चुके हैं अब बिल्कुल जाहिर से बात है जिन माननी राज़िपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात हुआ और शपत ग्रहन समारो संपन उस्क्रूजव तस्वीरे राज़पाल विश्व भूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र पर मौजूद हैं सीम विश्नु देव साय और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जोने मंत्री पत से नवाजा जा रहा है अब वो शपत ग्रहन करेंगे एक्स्कूदिव तस्वीरे आप दिखा रहे हैं हम आपको दिखा रहे हैं आईब सी कुझी पर पर शपत ग्रहन करने के लिए यहां उपस्थित निवेदन है कि क्रफिया मंत्री करनों को पद एवं गौपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री परिज मुहन अगरवाल पहले क्रमान पर पैवन अगरवा उन्हें सुन्हटी से आज तक बिढ़笈एख हैं 15 साल बंठी रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है पक्षपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसान न्याय करूँगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय चतिसगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अटवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संचुटिया प्रकट नहीं करूँगा पादर गोपनियता की शपत ब्रिजमोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रन्नीतकार और पंद्रा साल से मंत्री और 1990 से लगातार विधायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताप्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्यपाल और मुक्ष मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब आजपा सर्कार में चौथी बार की बी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूं कि मैं विधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के प्रती सची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुष्ण रखूंगा मैं 36 गर राजी के मंत्री के रुप में अपने करतब्यों का सरधा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठा से परतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राजी के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतबियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा पादर गोपनिता की शपत लेने के बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्या, सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्राले संभाल चुके हैं और आप पादर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं भाजपास सरकार में भी क्यावरेंट मंत्री रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे, लेकिन देखिए 2023 में फिर से उसी सीर से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भाजपास सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की दुपता और अखनता अक्चुम रखूँगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का सुध्धा पुर्वक और सुध्ध अंदिकरन से निर्वान करूँगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूँगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार्ट के लिए लाय जाएगा अथ्वा मुझे याद होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगर नहीं करूँगा अपने भी मंतरी पत्ति पद और गुपनीता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंग से राजनीती की शुरुआत की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाजपा सबकार में भाजपा कारिकाल में मंतरी पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा अब इस बात है बड़ा दिन है दयाल दास वहीं के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर यह विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार विधायक श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का स्तरद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छा अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब यह भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोक स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबनेट मंत्र अब पच्वा कर्माग लखनलाल देवांगन का बिल्कुल और फिर लायनपुर विधानसवा सीट से ही विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चुनाओ जीते और श्री लखनलाल देवांगन मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्षूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अभ्यक्ति अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्योग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छीत हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचीत या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनी अता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से ने रवाज़ा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक्त और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूं कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं कर चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्ट्री से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनुबवी नेता हैं सर्गुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराई श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश का अशिरवाद लेंगे अब साथ मे पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है तो भाजपा कोर्बा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चेहरे सर्गुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधीद्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रति सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि जो विसे 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा चली ओपी चोगरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसी लिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वा हार गए थे लेकिन देखिए इस बार बड़ी जीत दर्ज की और मंत्री पत्से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतुलंग की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है है ओपी चौधरी और आश्रवाद लेने के लिए पहुंचे है राजवार में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी दा पत लेती हुँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पू मैं लक्षमी राजवारे इस्वर की शपत लेती हुँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपन करना पेक्षीत हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी भले ही पूरे कैबिनेट में एक मात्र महिला हो लेकिन आत्म विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्षमी राजवारे एक लौती महिला मंत्री बन चुकी है मंत्री पत की शपत उनों ने ले ली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्री की अब ये मंत्री बनी है एक मात्र महिला विधायक है लक्षमी राजवारे जो धाई महीने पहले टिकट मिला था इनको धाई महीने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्षमी राजवारे भटगाओं विधान सबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस से रही भाचपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष भी रही और दोजार बीस में जिला पंचायक सदस दोजार तेईस में भढ़गाउसे विधायक और अब मंत्री पत्की शपत की नहीं नहीं और अब नवे मंत्री को बुलाए जाएगा टंकराम वर्मा जी को मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के स्विधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रगुता और अखण्ड़ता अक्छुन्य रखूंगा। मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा। तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्रमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा। मैं मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय चतिसगर राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथो आप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा। चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्रीपत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्रीपत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुके आज जनी के साथ मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया से मिश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर शरुलास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे पर अब बिलकुल जाहिर से बात है जिन माननी राज़िपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिकरम समात हुआ और शपत गहन समारो संपन उस्क्रूसिव तस्वीरे राज़पाल विश्व भूशन हरीचंदर और उनके साथ मंत पर मौचूद हैं सियम विश्नु देव साय और बस अब शपत गहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जोने म क्या मुझे आपकी अनुमति करने के लिए यहां उपस्थित निवेदन है कि कृपिया मंत्री कणों को पद एवां गोपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री ब्रिजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर ब्रिजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल बनक्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है तो राइप रदक्षिन सीथ से लगातार चित कर आपे रहे हैं एमकॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा इस्थापि भारत के सद्धान के पती शत्री सद्धा और लिष्टा रखूँगा मैं भारत की क्रभूता और अखंड़ता अख्शुन रखूँगा मैं 36 गर राचिके बनदी के रुप में अपने कर्तवियों को सद्धा पुपत और सुझ अंत्य करण्चे निवहिं करूँगा तता मैं भै या सक्षपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा पुपत अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय चतिसगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तबब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं पद और गोपनियता की शपत ब्रिज मोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रनीतकार और 15 साल से मंत्री और 1990 से लगातार विडायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर जब तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब भाश्पा सरकार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे गिंती मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि मैं वीधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सरधा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुचन रखूंगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने कर्तव्यों का सरदा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश की विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के नुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठा से परतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनियता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्य, सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र, विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्राले सम्हाल चुके हैं और आप पादवर गोपनियता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं भाजपास सरकार में भी क्याबरेंट मंत्री रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे, लेकिन देखिए 2023 में फिर से उसी सीर से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भाजपास सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांगशा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की तरुपता और अखंता अक्चुम रखूँगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूँगा तथा मैं भय या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूँगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे व्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के समर्वक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगर नहीं करूँगा अब ये भी मंतरी पत्ति पद और गोपनीता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुवाद की है कि 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्भक्ष भी रहे और अब एक बार पिर इन्होंने भाचपा सक्कार में भाचपा कारिकाल में मंतर विलहस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा क्रमान केदार कश्यप जी का होगा सबाब इकसी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए है दोहजार तीन में पहली बार विधायक बने श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का स्त्रद्धा पुर्वक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूंगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी विक्ती या विक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं परत्यच्छ अपरत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगठ नहीं करूंगा अब ये भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसू चित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में काबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन फिर लखनलाल दिवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसभा सीट से ही विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने 2008-2013 मे नरायनपुर से चनाओ जीते और श्री लखनलाल देवांगन मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रति सची सरद्धा और निश्था रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंतरी के रूप में अपने कर्तवियों का सरद्धा पुर्वक और सुद अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अव्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा लकनलाल दिवांगन भी मंतरी पत की उन्होंने शपत लीप पद और घोपनीता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंतरी पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंतरी जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बढ़ी रही और इसलिए देखिए अब मंतरी पत से नहीं नवाज़ा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंतरी के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक्त और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूं कि जो बिसे 36 गड़ राज्य के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्ट्री से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनुबवी नेता है सरगुजा संब्भाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाचपा कोर्भा जिला संगठन के प्रभारी रहे है और भाचपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में अब सब्सक्राइब फिर जाके आशिर्वाद लेंगे अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है भाजपा कोरवा जिला संगठन प्रभारी भी रह चुके हैं कदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चेहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविंधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चली ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं और सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एड्यूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांक्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Awards से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड बीजिपी में शामिल हुए रायगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे है कि अनुभाव के साथ युवा जोष तो उस युवा जोष को लीट कर रहे है OBC चौधरी और आशरवाद लेने के लिए पहुंच रहे है अब इस पैबिनित में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमांग कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी दाजवाडे मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक और सुध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षित हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे कैबिनिट में एक मातर महिला हो लेकिन आप बिश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है और इनोंने कहा भी जब ये राम मंदर गई दर्शन करने के लिए कि मैंने आज भगवान राम से शक्ती मांगी है और देखिए उसका एक अंदास भी आज देखने को मिला और कितना खास हो जाता है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्ष्मी राजवारे एक लौती महिला मंत्री बन चुकी है मंत्रेपत की शपत उन्होंने ले ली है से पहली बार के विधायक सबसे कम उम्रि कई अब ये मंत्री बनी है एक मात्र महिला विधाएक है लक्ष्मी राजवारे जो ठाइबिइद्सक्राइब लॢक्ष्मि राजवारे लक। भटगाओ-विधानसाबाक-शेत्र से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस्य रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष्वी रही और 2020 में जिला पंचायत सदस्य, 2023 में भटगाउं से विधायक और अब मंत्री पत की शपद की बिधायक। श्री टंकराम वर्मा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध्ध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती शमिधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा 36 राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्र अकांग राम वर्मा भी मंत्रीपत की शपत ले लिए और अकांग शा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्रीपत की रवीश बैस के हां ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुके हैं और लास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशबाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्रीपत की और गोपनियता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हरी चुंदन से आशिरवाद लेते हुए और रहुल जितने भी नौव विधाय थे मंत्री बन चुके हैं अब बिलकुल जाहिर से बात है जिन माननी राजपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात हुआ और शपत गहन समारो संपन्ह इस्क्रूजव तस्वीरे राजपाल विश्व भूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र पर मौजूद हैं सियम विश्णू देव साय और बस अब शपत गहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जो महोड़े मंत्री कर्ण अपने पद तथा गुपनीता की शपत गरहन करने के लिए यहां उपस्थित है निवेदन है कि खिर्पिया मंत्री कर्णों को पद एवा गुपनीता की शपत गरहन कराए श्री प्रिजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भृजमुहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल मंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है तरहाई पुर्दक्षिन सीथ से लगातार जित कर आपे रहे हैं मैं कौम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा स्थापिक भारत के सद्धान के पती सद्धा और लिष्टा रखूंगा मैं भारत की क्रमुता और अखंड़ता अख्शुन रखूंगा मैं 36 गया राकिके बनवी के रूप में अपने कर्तवियों को सद्धा दुपत और सुझ अंत्य करण्चे निवहिं करूँगा ज़ता मैं भै या पच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसान न्याय करूँगा पच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसान न्याय करूँगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय शत्तिसगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अट्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संचुकितिया प्रकट नहीं करूँगा पद और गोपनियता की शपत ब्रिजमोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रनीतकार और पंद्रा साल से मंत्री और 1990 से लगातार विधायक अब दूसरा करमांग राम विचार नेताम का होगा अकांशदर तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताप्षर की अब देगिए मिल रहे हैं राज्यपाल और मुक्ष मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब आश्पा सरकार में चौथी बार की वी मंत्री बन चुके है श्री रामविचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे गिंती रामनुजगन सीट से वर्तमार नेताम सत्त निष्ठा से प्रतिज्यान करता हूँ कि मैं विधित वारस थाफित भारत के समिधान की प्रति सची सरधा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुचन रखूँगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतब्यों का सरधा पुरवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा तो था मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश की विना सभी परकार के लोगों की प्रति समिधान और विधी के अनुसार नयाय करूँगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतबियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा बादवर गोपनिता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्य सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्रा ले सम्हाल चुके हैं और अब बादवर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं श्री दयालदास बगेल मैं दयालदास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की दर्वता और अखनता अक्चुम रखूंगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार्ट के लिए लाय जाएगा अथ्वा मुझे याद होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों के सम्रक निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्याच अथ्वा प्रत्याच रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अपने भी मंतरी पत्ति पद और गुपनिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुवाग की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इनोंने भाजपा सबकार में भाजपा कारिकाल में मंतरी पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आभी क्सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगिल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार विधायक बेश्यप श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्त्रद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छा अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री हो गया कांचा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्ति आंत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में काबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा करमा लखनलाल दिवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसभा सीट से ही विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और अभी वाग श्री लखनलाल दिवांगन मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूँ कि विधी के द्वारा इस्थापिक भारत के सविधान के प्रती सचीस रधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्षूर रखूंगा मैं 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के भीना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखन लाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अव्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्योग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक चाथवा अप्रतेक चरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपत ली पद और घोपनी अता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाजवा गया है 2005 में जैसा के राहुल बता रहे थे कोर्बा नगर निगम के महा पौर भी रहे चतीजकर भाजपा के उपाध्यक्ष भी रहे है पार्शत से राजनीती की शुरुवात इन्होंने की है आकांग्शा और अब छटवा क्रमांग श्याम बिहारी जैसवाल का होगा फिलाल राज्यपाल से वो मिल रहे हैं पैर शुकर उन्होंने आश्यवाद लिया श्री श्याम बिहारी जैसवाल मैं स्याम बिहारी जैसवाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूँ कि जो बिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं क चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं के मिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनुभवी नेता हैं सर्गुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश के बाद अस्ताक्षर फिर जाके दावर नेता मनेंदगर के जाने माने चहरे सर्गुजा संभाग का प्रत्रिन दित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्री पत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सुनाई दिये मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विस है 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बड़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुचे है राज़वार के अब इस केबिने में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुन ही का है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी राजवाडे मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक्त और सुद्ध अंताकरण चे निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूं कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि एशे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षीत हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे कैबिनिट में एक मातर महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है जो धाई महिने पहले टिकट मिला था इनको डाई महिने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्ष्मी राजवाडे भटगाओं विधानसबाक शेत्री से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस से रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष्वी रही और 2020 में जिला पंचायत सदस 2023 में भटगाओं से विधायक और अब मंत्री को बोला जाएगा टंक राम वर्मा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधीद्वारा इस्थापीट भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखण्ड़ता अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्रमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषए 36 राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवेश बैस के हाँ ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुके आजुनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान के आगया से ये विश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर्श और लास के साथ इनके जो जितने भी समर अर्थक थे परिजन थे खुश्या बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्री पत्की और गोपनिता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हरी चुंदन से आशिरवाद लेते हुए और राहुल जितने भी न आज का कारेक्रम समात्थ हुआ मंत्री गण अपने पत तथा गोपनीता की शपत ग्रहन करने के लिए यहां उपस्थित है निवेदन है कि कृपिया मंत्री गणों को पत एवं गोपनीता की शपत ग्रहन कराए श्री प्रिजमोहन अकरवाद पहले क्रमांग पर भुर्ज मुहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल बनती रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है तराय पुर्दक्षिन सीर्थ से लगा था जित पर आते रहे हैं मैं कौम इनों ने किया है कि मैं विधी द्वारा स्थापिक भारत के सद्धान के पती सत्थी सद्धा और लिष्टा रखूँगा मैं भारत की क्रभूता और अखंड़ता अख्शुन रखूँगा मैं 36 गया राकिके बनदी के रूप में अपने कर्दवियों को सद्धा पुर्वत और सुझ अंत्य करण्चे निवहिं करूँगा ज़ता मैं भै या पक्षपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा पक्षपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषए 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अक्षवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी विक्ति या विक्तियों को तबत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो मैं प्रत्यक्षवा अक्ष़ रूप से संचुटिया प्रकट नहीं करूँग पद और गोपनियता की शपत ब्रिज मोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रन्नीत कार और पंद्रा साल से मंत्री और उन्निस सुननब्बे से लगातार विडायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर जब तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्ने आशिरवाद लिया है और अब भाजपा सरकार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे किंती मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से परतिज्ञान करता हूँ कि मैं विधित वारस थाफित भारत के समिधान के प्रती सची सरदा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुचन रखूंगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने कर्तव्यों का सरदा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश की विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के नुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठा से परतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अथ्वा आपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनिता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्या, सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र, विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्राले सम्हाल चुके हैं और आप पादवर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्तापशर कर रहे हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की तरुपता और अखनता अक्चुम रखूँगा मैं 36 गराज के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूँगा तथा मैं भै या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूँगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सहे 36 गराज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के समर्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा प्रत्यक्ष रुप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री पत्ति पद और गुप्रिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंत्राले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुवात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंत्री भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाचपा सपकार में भाचपा कारिकाल में मंत्री पत्की शपतली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आभी एकसी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार विधायक बश्यप श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्त्रद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं परत्यच्छ अपरत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसू चिजाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोक स्वास्ति आंत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबनेट मंत्र जी रहे हैं, 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा करमाग लखनलाल देवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसभा सीट से ही विधायक चने गए हैं, 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने, 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते औ श्री लखनलाल देवांगन निष्ठा रखूंगा, मैं भारत की प्रभुता और अखनता अप्छूर रखूंगा, मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा, तथा मैं भाय या पक्षपात, अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार न्याई करूंगा, मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूं कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा, अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति अब्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो, मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छारूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपत लिप पद और घोपनी अता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाजवा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का सरद्धा पुर्वक और सुद अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूं कि जो भिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्टिस MSC किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नहींता है सरगुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत करा है श्याम बिहारी जैसवाल भाजपा कोर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है तो भाश्पा कोरवा जिला संगठन प्रभारी भी रह चुके है कदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके है श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सुनाई दिये मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूँगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चली ओपी चौधरी भी मंतरी बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके को इनोंने एजुकेशन हब बनाया और इसी लिए आकांक्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बड़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गय थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और मंत्री पत्से न कैबिनिट में एक मात्र जो महिला हैं उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी दाजवाडे मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रधा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रध्धा पूर्वक और सुध अंताकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवारे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षी थो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंग भले ही पूरे कैबिनेट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है है एक मात्र महिला विधायक है लक्ष्मी राजवारे जो धाई महीने पहले टिकट मिला था इनको धाई महीने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्ष्मी राजवारे भटगाओं विधानसबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सद अध्यक्ष भी रही और दोहजार बीस में जिला पंचायत सदस्य दोहजार तीस में भटगाउ से विधायक और अब मंत्री पत्की शपत और अब दवे मंत्री को बुला जाएगा टंकराम वर्मा मैं टंकराम वर्मा इस्वर की सबत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखण्डता अक्षुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्रमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं तंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषए 36 राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्रीपत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्रीपत की रवेश बैस के हाँ ये बड़ी बात है वाग कई तो जिन मंत्रीओं की पीए रहे चुके हैं आजुनी के साथ मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया से मिश्णुदेव साय ने जब की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हारीचंदन से आशिरवात लेते हुए और रहुल जितने भी नौव विधायत थे अब मंत्री बन चुके हैं अब बिलकुल जाहिर से बात है जिन माननी राजपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क शपत ग्रहन समारो संपन उस्क्रूजव तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरीचंदन और उनके साथ मंत्र पर मौजूद हैं सीम विश्णू देव साय और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जोन है अब इसे 96 21 मंत्री कर्ण अपने तथा गुपनीता शपत ग्रहन करने के लिए यहां उपस्थित निवहेदन है कि कहा मंत्री गणओं को से पड़ हेवां म哦 Armmore नीथा कि शपत ग्रहन कराए श्री बिर्विजमहन अग्रवाल पार में–C num我们 बॉस्ट नभी बीससे से आज तक विधायक है 15 साल बंती रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है राइपर दक्षिन सीफ से लगा था जित पर आपे रहे हैं सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं ब्रिजमोह नगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसाए 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्म्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करूँगा पादर गोपनियता की शपत ब्रिजमोहन अग्रवाल ने ले ली कुशल रनीतकार और 15 साल से मंत्री और 1990 से लगातार विढ़ायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांशजर तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताप्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्यपाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब आजपा सब्कार में चौथे बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेताम में गिंती मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि मैं विधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के प्रती सची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता असुशन रखूंगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतव्यों का सरधा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और भीधी के नुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठात से परतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आप परत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा अधिन कल्यान राज्य सुग्री जेल सहकारिता पंचायत ग्रामिग्र विकास बिधी जल संसाधन तमाम मंत्राले सम्हाल चुके हैं और आप पादर गोपनिता के शपत लेने के ब लेकिन देखिए 2023 में फिर से उसी सीर से चनाओं जीते और अब एक बार फिर भागपास सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की दर्वता और अखन्ता अक्चुम रखूंगा मैं चतिस्गर राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी से 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों के सम्रेक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगर नहीं करूँगा अपने भी मंतरी पत्ति पद और गुपनिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुआ की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाजपा सबकार में भाजपा कारिकाल में मंतरी पत्की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सब्सक्राइब करें कि अब एक सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बढ़िल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हराकर ये विधायक चुने गए है दोहजार तीन में पहली बार विधायक बने श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा मैं छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का स्तरद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूंगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री की रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छा अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूंगा अब यह भी मंत्री हो गया कांचा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसू चिज्जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोक स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में काबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपूर सीट से चनाओ हार गयते लेकिन पिर लखनलाल दिवांगन का होगा बिल्कुल और फिर नरायनपूर विधानसभा सीट से ही विधायक चने गये हैं 2003 में पहली बार भानपूरी से विधायक बन 2008-2013 में नरायनपूर से चनाओ जीते और श्री लखनलाल देवांगन मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीश रधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्षूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार न्याई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्योग निर्वान के लिए ऐसा करना अप्रिक्षित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनी अता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाजवा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नया करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूँ कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे घ्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पक्ष्ट हो मैं परत्यक्ष अथवा अपरत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनुबवी नेता हैं सर्गुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश का अस्ताक्षर फिर जाके आशिरवा भाजपा कोर्बा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नीता मनेंदगर के जाने माने चहरे सर्गुजा संभाग का प्रत्रिद्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विस है 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसी लिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतुलंग की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुच रहे है राजवाड़ अब इस कैबिनित में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुन ही का है और कलेक्टर रहते हुए OBC चौधरी ने कई लेखनी कार किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी राजवाड़ मैं मैं लक्षमी राजवाड़े इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक्त और सुध अंतहकरण चे निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षीत हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे कैबिनिट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप बिश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है और इनोंने कहां भी जब ये राम मंदर गई दर्शन करने के लिए कि मैंने आज भगवान राम से शक्ती मांगी है और देखिए उसका एक अंदास भी आज देखने को मिला और कितना खास हो जाता है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्ष्मी राजवारे एक लौती महिला मंत्री बन चुकी है मंत्रेपत की शपत उन्होंने लेली है भटगाउ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्री की अब ये मंत्री बनी है एक मात्र महिला विधायक है लक्ष्मी राजवारे जो धाई महीने पहले टिकट मिला था इनको धाई महीने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्ष्मी राजवाडे भटगाओं विधान सबाक शेत्र से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस से रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष्वी रही और 2020 में जिला पंचायत सदस से 2023 में भटगाओं से विधायक और अब मंतिपत की शप तंकराम वर्मा 37 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति शमिधान और विधी के अनुसार नियायक करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय च्छतिसगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुके हैं आजनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया से ये विश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर श प्रभूशन हारी चुंदन से आशिरवात लेते हुए और राहुल जितने भी नौव विदायक था मंत्री बन चुके हैं अब बिलकुल जाहिर से बात है जिन माननी राजिपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का का प्रभूशन हारी चंदर और उनके साथ मंत्र पर मौचूद है सियम विश्नु देव साय और बस अब शपत गहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जोने मंत्री पत से नवाजा जा रहा है अब वो शपत ग्रहन करेंगे एक्स आरब करने के लिए क्या मुझे आपकी अनुमति करने के लिए यहां उपस्थित है निवेदन है कि कृपिया मंत्री गणों को पद एवं गोपनीता की शपत ग्रहन कराए श्री प्रिजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भृजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल बंक्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है पर दक्षिन सीथ से लगातार चित कर आपे रहे हैं एमकॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा इस्थापि भारत के सद्धान के प्रती सद्धार निष्टा रखोंगा मैं भारत की क्रमूता और अखंड़ता अंचुन रखोंगा मैं अचित कर राचिके प्रती के रूप में अपने करतव्यों को सद्धा पुद्वत और सुझ अंत्य करण्चे निष्टा मैं भै या सच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं ब्रिजमोहन अग्रवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय शत्तिसगर राज्यके मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्वत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं कर पद और गोपनियता की शपत ब्रिजमोहन अग्रवाल ने ले ली कुशल रन्नीतकार और 15 साल से मंत्री और 1990 से लगातार विधायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर जब तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब भाजपा सरकार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुझे हुए नेता मे किंती मैं राम विचार नेताम सत्त निष्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि मैं वीधित वारस थाफित भारत के समिधान के परती सची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुचन रखूंगा मैं 36 गर राजी के मंत्री के रुप में अपने कर्तब्यों का सरधा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश की विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के नुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठा से परतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राजी के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जब की ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतबियों के समयक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्शित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनियता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्य सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्रा ले समाल चुके हैं और आप पादवर गोपनियता की शपत लेने के बाद हस्तापशर कर रहे हैं श्री दयालदास बगेल मैं दयालदास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निश्टा रखूंगा मैं भारत की तरुपता और अखनता अक्चुम रखूंगा मैं 36 राजच के मंतरी के रूप में अपने कर्टप्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भय या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राजच के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे याथ होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रुएक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिचित हो मैं प्रत्याच अथवा प्रत्याच रुप से संसुचित या प्रगर्ट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री पत्ति पद और गुपनीता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंत्राले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुवात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंत्री भी रहे अनुसुची जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाचपा सबकार में भाचपा कारिकाल में मंत्री पत्की शपतली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आभी एकसी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए है दोहजार तीन में पहली बार विधायक बश्यप केदार कार बस्तर का बड़ा चेहरा भुशक। मैं केदार कश्यप इस्वरकी सपत लेता हूँ कि मैं विधीद्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रतिय प्रति चीष्रद्धा और निस्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा। मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्तरधा पुरुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूंगा। तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा। जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्भान के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छा अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूंगा। अब पच्वा कर्माग लखनलाल देवांगन का होगा। 2003 में पहली बार भानपूरी से विधायक बने, 2008-2013 में नरायनपूर से चनाओ जीते और… श्री लखनलाल देवांगन मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूँ कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभूता और खन्ता अप्षूर रखूंगा। मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा। तथा मैं भाय या पक्षपात, अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा। मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाए 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा, अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के समय निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो, मैं परतेक छाथवा अपरतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपतली, पद और घोपनी अता की, मेर रहे हैं, फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे, और आज मंत्री पत की शपतले रहे हैं और कोरबा सीट से वर्तमान विधायक है, पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं, जीत बेहत बड़ी रही, और इसलिए देखिए, अब मंत्री पत से नहीं नवाज़ा गया है, 2005 में जैसा के राहुल बता रहे थे, कोरबा नगर निगम के महापौ और भी रहे, चतीजकर भाज़पा के उपाध्यक्ष भी रहे है, 2004 में पार्शत से राजनीति की शुरुवात इनों ने की है, आकांग्शा, और अब छटवा क्रमांग श्याम बिहारी जैसवाल का होगा, फिलाल राज्यपाल से हो मिल रहे है, पैर शुकर उन्होंने आशि बाद लिया, श्री श्याम बिहारी जैसवाल, मैं स्याम बिहारी जैसवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा, मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा, मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतब्यों का सरद्धा पुरुवक्त और सुध अन्ता करण से निर्वहन करूंगा, तथा मैं भाय या पक्षपात, अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा, मैं स्याम भी हरी जैसवाल इस्वर की सबत लेता हूँ कि जो भिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा, अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो, मैं परत्यक्ष अथवा अपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा। भाशपा कौर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाशपा किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में अब सात्में पे ओपी चौधरी को शपत लेनी है। से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सुनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्ष पात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चली ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन धंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Awards से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलंग की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीट कर रहे है और आशिरवाद लेने के लिए पहुँच है अब इस कैबिनित में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्ष्मी राजवाडे मैं मैं लक्ष्मी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुद्ध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षी थो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी भले ही पूरे कैबिनेट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है एक मात्र महिला विधायक है लक्ष्मी राजवाडे जो धाई महिने पहले टिकट मिला था इनको धाई महिने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्ष्मी राजवाडे भटगाओं विधानसबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सद अध्यक्ष भी रही और दोहजार बीस में जिला पंचायक सदस्य, दोहजार तीस में भटगाउ से विधायक और अब मंत्री पत की शपत और अब दोवे मंत्री को बुलाए जाएगा टंकराम वर्मा जी को श्री टंकराम वर्मा मैं टंकराम वर्मा इस्वर की सबत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखर्णता अक्षुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्रमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं तंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषए 36 राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवेश बैस के ये बड़ी बात है अजनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलाओदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया से मिश्णु देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर शरुलास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशबाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्री पत की और गोपनेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्पी भूशन हारी चुंदन से आशिरवाद लेते हुए और रहुल जितने भी नौव विधाय अब मंत्री बन चुके हैं अब बिल्कुल जाहिर से बात है जिन माननी राजपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात हुआ और शपत ग्रहन समारो संपन उस्क्रूजव तस्वीरे राजपाल विश्व भूशन हरीचंदर और उनके साथ मंत्र पर मौजूद हैं सियम विश्नु देव साय और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक ज करने के लिए क्या मुझे आपकी अनुमति करने के लिए यहां उपस्थित निवेदन है कि कृपिया मंत्री गणों को पद एवं गोपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री प्रिजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर ब्रिजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल बन करी रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है तराय पुर्दक्षिन सीथ से लगाता है जित करा आपे रहे हैं एमकॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा इस्थापि भारत के सद्धान के पती सथी सद्धा और लिष्टा रखूंगा मैं भारत की क्रभूता और अखंड़ता अंचुन रखूंगा मैं सब्सक्राइब के रूप में अपने कर्तव्यों को सद्धा पुबत और सुझ अंत्य करण्चे निवहन करूंगा ज़ता मैं भै या सच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय शत्तिसगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तबिट के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवें के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेकशित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करूँगा पदर गोपनियता की शपत ब्रिजमोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रन्नीतकार और पंद्रा साल से मंत्री और 1990 से लगातार विडायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर जब तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब आश्पा सरकार में चौथी बार के भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेता में चिंती मैं राम विचार नेताम सट्य निश्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि मैं वीधित वारास थाफित भारत के समिदान के प्रती सची सरधा और निश्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुचन रखूंगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने कर्तब्यों का सरदा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश की विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के नुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठा से प्रतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतबियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनिता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्या, सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिगर विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्रा ले सम्हाल चुके हैं और आप पादवर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्तापशर कर रहे हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इस वर की सपत लेता हूं कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की तरुपता और अखनता अक्चुम रखूंगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार्ट के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे याद होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अपने भी मंतरी पत्ति पद और गुप्रिता की शपत लेली है नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुबात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्ध्यक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इनोंने भाचपा सपकार में भाचपा कारिकाल में मंतरी प सुब आभी क्सी बात है बड़ा दिन है दयालदास वगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए है 2003 में पहली बार विधायक बार श्री केदार कश्यम बस्तर का बड़ा चेरा मैं केदार कश्यम इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा। मैं छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्त्रधा पुरुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूंगा। तथा मैं भै या पचपात, अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा। कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्भान के लिए ऐसा करना अपेचित हो, मैं प्रत्यच्छा अप्रत्यच्य रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूंगा। अब ये भी मंत्री हो गया कांचा, एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है, अनुसुचित जाती विकास, पिछला वरग और अल्प संख्यक, विकास, लोग, स्वास्ति आंत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है, बखु भी? और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे हैं, 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे, लेकिन पच्वा करमाग लखनलाल देवांगन का होगा। मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूँ कि विधी के द्वारा इस्थापिक भारत के सविधान के प्रती सचीश रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा। तथा मैं भाय या पक्षपात, अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार न्याई करूंगा। मैं लखन लाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा, अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अव्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्योग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो, मैं प्रतेक्छ अथवा अप्रतेक्छ रूप से संसूचित या प्रगट नह करूंगा और अब छटवा क्रमांग श्याम बिहारी जैसवाल का होगा, फिलाल राज्यपाल से हो मिल रहे हैं, पैर शुकर उन्होंने आशिरवाद लिया श्री श्याम बिहारी जैसवाल मैं स्याम बिहारी जैसवाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नया करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूं कि जो भिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं कर चलिए श्याम बिहारी जैसवाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं के मिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नेता है सरगुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कर आए श्याम बिहारी जैसवाल भाजपा कोरवा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश का अशिरबाद लेंगे अब साथ में ओपी चौधरी को शपत लेने हैं तो भाजपा कोरवा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नीता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधीद्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विस है 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलि यह ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रहाबित इलाके कोईनोंने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुच रहे हैं अब इस कैबिनित में एक मात्र जो महिला है मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूं कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षी थो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे कैबिनिट में एक मात्र महिला हो और देखिए उसका एक अंदास भी आज देखने को मिला और कितना खास हो जाता है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्षमी राजवारे एक लौती महिला मंत्री बन चुकी है मंत्रेपत की शपत उन्होंने लेली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्रिकी अब ये मंत्री बनी है एक मात्र महिला विधायक है लक्षमी राजवारे जो धाई महिने पहले टिकट मिला था इनको धाई महिने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्ष्मी राजवाडे भटगाओं विधानसबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस से रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष्वी रही और 2020 में जिला पंचायत सदस से 2023 में भटगाओं से विधायक और अब मंत्री पत की और नवे मंत्री को बुला जाएगा टंकराम वर्मा जी को श्री टंकराम वर्मा मैं टंकराम वर्मा इस्वर की सबत लेता हूँ कि मैं विधीद्वारा इस्थापित भारत के समिधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखण्ड़ता अख्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय 36 राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंक राम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवेश बैस के हां ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुके आजुनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान के आगया से विश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर्श और लास के साथ इनके जो जितने भी समर्थ सकते परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्री पत्की और गोपनेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हरी चंदन से आशिरवाद लेते हुए और राहुल जितने भी नौव परशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात्थ हुआ और शपत ग्रहन समारो संपन उस्विभ तस्वीरे राजपाल विश्वभूशन हरी चंदन और उनके साथ मंत्र पर मौजूद हैं सीम विश्णू देव साय और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जोने म अब वह शपत ग्रहन करेंगे एक्स्चूदिव तस्वीर आप दिखा रहे हैं हम आपको दिखा रहे हैं आई बालनों मती जा रहे हैं आपको दिखा रहे हैं यहां उस्यंदिग– निवेदर हैं कि कृपिया मंत्री कणों को पद एवं गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं। श्री ब्रिजमोहन अगरवाल। पहले क्रमांग पर ब्रिजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक हैं। 15 साल मंत्री रहे हैं। उन्हें शपत लेना है। पहले क्रमांग पर उनका नंबर है। राइपुर दक्षिन सीर्फ से लगा था जित पर आपे रहे हैं। इमकौम इनोंने किया है। कि मैं विधी द्वारा स्थापिक भारत के सध्धान के पती सथी सथा और लिष्टा रखूँगा। मैं भारत की क्रभूता और अखंड़ता अक्षून रखूँगा। मैं 36 गर राट्य के बनुदी के रूप में अपने कर्तव्यों को सध्धा पुद्वत और सुझ अंत्य करण्चे निवहिन करूँगा। मैं भै या पक्षपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा। पक्षपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा। मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस स्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषए 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा। अटवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए। जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो, मैं प्रत्यक्षत्वा प्रत्यक्ष रूप से संचुटिया प्रकट नहीं करूँगा। पद और गोपनियता की शपत ब्रिज मोहन अगरवाल ने ले ली, कुशल रन्नीत कार और पंद्रा साल से मंत्री और निस सुनब्बे से लगातार विदायक। अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा। अकांचर तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं। राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है। और अब भाजपा सर्कार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है। श्री रामविचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे किंती। मैं रामविचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ। कि मैं विधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सरधा और निष्ठा रखूँगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुचन रखूँगा। मैं 36 गर्राज के मंत्री के रुप में अपने करतव्यों का सरधा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा। मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गर्राज के मंत्री के रुप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा। अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रुप में अपने करतव्यों के समयक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो। मैं परत्यक्ष अथ्वा आपरत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा। मैं देखिए 2023 में फिर से उसी सीर से चनाओं जीते और अब एक बार फिर भागपास सरकार में मंत्री पत्र की शपत ली चुके हैं। तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा। मैं दयाल दास बगेल इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निश्टा रखूंगा। मैं भारत की तर्वता और अखनता अक्चुम रखूंगा। मैं 36 गराज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा। तथा मैं भै या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूंगा। मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सहे 36 गर्राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार्ट के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे व्यात होगा। अब ये बिएक्टि या बियक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के सम्वर्ट निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूंगा। अब ये भी मंतरी पत की पद और गुपनीता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के में ले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुआत की हैं 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाचपा सबकार में भाचपा कारिकाल में मंतरी पत की शपत ली हैं बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा क्रमान केदार कश्यप जी का होगा सब आब एक सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चिले गए हैं 2003 में पहली बार विधायक बड़ा श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्त्रद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूंगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं परत्यच्य रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूंगा अब ये भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोक स्वास्ति आंत्र की विभाग को इन्होंने समाला है बखुबी और 2003 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबनेट मंत्री रह है 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और श्री लखन लाल देवांगन मैं मैं लखन लाल देवांगन इस वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंतरी के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अब्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंतरी पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनी अता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंतरी पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंतरी जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंतरी पत से नहीं रवाज़ा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंतरी के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूं कि जो भिसे 36 गड़ राज्य के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नहींता है सरगुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैसवाल भाजपा कोर्वा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भास्पा प्रदेश के बाद अस्ताक्षर फिर जाके आशिरवाद लेंगे अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है भास्पा कोर्वा जिला संगठन प्रभारी भी रह चुके हैं कदावर नीता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिन दित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके है श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविंधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूँगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्छित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चली ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Awards से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलंग की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुंचे है राज़वार का उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए OBC चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहूल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी राज़वाडे मैं मैं लक्षमी राज़वाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंताकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूं कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षीत हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे कैबिनेट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप मे जानी जाती और इनोंने कहां भी जब ये राम मंदर गई दर्शन करने के लिए कि मैंने आज भगवान राम से शक्ती मांगी है और देखिए उसका एक अंदास भी आज देखने को मिला और कितना खास हो जाता है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्ष्मी राजवाडे एक लौती महिला मंत्री बन चुकी है मंत्रेपत की शपत उनोंने ले ली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्री की अब ये मंत्री बनी है एक मात्र महिला विधायक है लक्ष्मी राजवाडे जो धाई महिने पहले टिकट मिला था इनको धाई महिने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्ष्मी राजवाडे भटगाओं विधानसबाक शेत्रे से पहली बार की विदायक सुरजपृ्ят पंचायत की सद से रही भाचपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष्वी नहीं और US जिलापंचायत सद स से 23 भटगाओनए विधायक tote मन्त्री को बुला जाएगा टंक राइम वर्मा मैं तंकरा वर्मा इस्वर की सबत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रवता और अखंडता अक्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अन्ता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्छपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्रमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय छत्यसगर राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंक राम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है अजनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलाओदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया सियंग विश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हरश और लास के साथ इनके जो जितने भी खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्री पत की और गोपनिता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हारी चुंदन से आशिरवाद लेते हुए और राहुल जितने भी नौव विधायक थे मंत्र है महोदे आज का कारिक्रम समात्थ हुआ और शपत ग्रहन समारो संपन हो इस्क्रूसिव तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र पर मौचूद है सियम विश्विश्व देव साय और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जो है मंत्री पत से नवाजा जा रहा है अब वो शपत ग्रहन करेंगे एक्स्क्रूसिव तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं करने के लिए यहां उपस्थित हैं निवेदन है कि कृपिया मंत्री कणों को पद एवं गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री भ्रिजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भ्रिजमोहन अगरवाल उन्हें सुनब्य से आज तक विधायक है 15 साल मंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है राइप रदक्षिन सीथ से लगातार चित कर आपे रहे हैं कॉम इनों ने किया है कि मैं विधी द्वारा इस थापिक भारत के सद्धान के पती सथी सद्धा और लिष्टा रखूंगा मैं भारत की क्रभूता और अखंड़ता अंचुन रखूंगा मैं 36 राचिके बनुदी के रुप में अपने कर्तवियों को सद्धा पुपत और सुझ अंत्य करण्चे निवहिन करूंगा ज़ता मैं भै या सचपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसए 36 राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तबब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं पदर गोपनियता की शपत ब्रिजमोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रनीतकार और 15 साल से मंत्री और 1990 से लगातार विडायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर जब तक यह अप्चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब हाश्पा सर्कार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे किंती मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि मैं विधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सरधा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुष्ण रखूँगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतब्यों का सरधा पुरवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा तो था मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी परकार के लोगों के प्रति सविधान और भी धीक अनुसार नयाय करूँगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेखतिया बेखतियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेखशीत हो मैं परत्यक्ष अथ्वा आपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा पादर गोपनिता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्य, सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र, विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्राले सम्हाल चुके हैं और आप पादर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं भाजपास सरकार में भी क्याबरेंट मंत्री रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे, लेकिन देखिए 2023 में फिर से उसी सीर से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भाजपास सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की दरुपता और अखनता अक्चुम रखूंगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुध्धा पुर्वक और सुध्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे याद होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतवियों के सम्वर्ट निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा प्रत्यक्ष रुप से संसुचित या प्रगर्ट नहीं करूँगा अपने भी मंत्री पत्ति पद और गुपनिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंत्राले समाला है सरपंच से राजनीती की शुरुबात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंत्री भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्यक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाजपा सक्कार में भाजपा कारिकाल में मंत्री पत्की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा कि अब एक सी बात है बड़ा दिन है दयालदास पहिल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर यह विधायक चुने गए है दुहजार तीन में पहली बार विधायक बने ने श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वरा इस्थापित भारत के समेड़ान के पृति सच्ची स्रद्धा और निस्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा मैं छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का स्तरधा पुरुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूंगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री की रूप में अपने करतवों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यच्य अप्रत्यच्य रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूंगा अब ये भी मंत्री हो गया कांचा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसू चिज्जाती विकास पिछड़ा वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003-2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए ते लेकिन फिर लखनलाल दिवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसवा सीट से ही विधाइक चुने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधाइक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और श्री लखनलाल दिवांगन मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधिक अंसार न्याय करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अव्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपत लीप पद और घोपनियता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से ने रवाजवा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूं कि जो बिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं क करूंगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्ट्री से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नेता हैं सरगुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश का आशिरबाद लेंगे अब सात्में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है तो भाजपा कोर्बा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन धंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसी लिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतुलन की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुच रहे हैं अब इस कैबिनित में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुन ही का है और कलेक्टर रहते हुए OBC चौधरी ने कई लेखनी कार किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी दाजवाडे मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक्त और सुध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षीत हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी भले ही पूरे कैबिनिट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप बिश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है और इन्होंने कहा भी जब ये राम मंदर गई दर्शन करने के लिए कि मैंने आज भगवान राम से शक्ती मांगी है और देखिए उसका एक अंदास भी आज देखने को मिला और कितना खास हो जाता है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्ष्मी राजवारे एक लौती महिला मंत्री बन चुकी है मंत्रेपत की शपत उन्होंने ले ली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्री की अब ये मंत्री बनी है एक मात्र महिला विधायक है लक्ष्मी राजवारे जो धाई महीने पहले टिकट मिला था इनको धाई महीने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्षमी राजवाडे भटगाओं विधानसबाक शेत्रि से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस से रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष भी रही और दोहजार बीस में जिला पंचायत सदस दोहजार पैसमें भटगाओं से विधायक और अब मंत्री पत की शपत को नहीं देगी श्री टंकराम वर्मा मैं टंकराम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधीद्वारा इस्थापीत भारत के समिधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखण्णता अख्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय चत्यसकर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्रीपत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्रीपत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है तो जिन मंत्रीओं की पीए रहे चुके हैं आजनी के साथ मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया सियंग विश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर और लास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशबाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्रीपत की और गोपनियता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हारी चुंदन से आशिरवाद समात लेते हुए और राहुल जितने भी नौव विधाय था मंत्री बन चुके हैं अब बिलकुल जाहिर से बात है जिन माननी राजपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात हुआ और शपत ग्रहन समारो संपन इस्क्रूसिव तस्वीरे राजपाल विश्पर भूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र पर मौजूद हैं सियम विश्नु देव साय और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जो है मंत्री पत से नवाजा जा रहा है अब वो शपत ग्रहन करेंगे एक्स्क्रूसिव तस्वीरे हैं हम आपको दिखा रहे हैं आई बीसी 24 पर साय मंत्री ली जा रहे है अब अनुमत्ती ली जा रहे है यहां उपस्थित है निवेदन है कि किर्पिया मंत्री गणों को पद एवं गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री भृजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भृजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल बंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है राइपर दक्षिन सीथ से लगातार चित पर आपे रहे हैं एमकॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा स्थापिक भारत के सध्धान के पती सथी सद्धा और लिष्टा रखूँगा मैं भारत की क्रभूता और अखंड़ता अक्शुन रखूँगा मैं सब्सक्राइब के रूप में अपने कर्दव्यों को सध्धा पुपत और सुझ अंत्य करेंचे निवहिन करूँगा ज़ता मैं भै या सच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याई करूँगा अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याई करूँगा मैं ब्रिजमोहन अग्रवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसए 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अट्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो मैं प्रत्यक्ष अट्वा तक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं कर पद और गोपनियता की शपत ब्रिज मोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रनीतकार और 15 साल से मंत्री और 1990 से लगातार विधायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचा जब तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब भाजपा सर्कार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे किंती मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि मैं विधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के परती सची सरदा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की परभुता और अखंता अशुष्ण रखूँगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतब्यों का सरदा पुरवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा तो था मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतबियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अथ्वा आपरत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादर गोपनिता की शपत लेने के बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्य सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्राले सम्हाल चुके हैं और आप पादर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं भाजपास सरकार में भी कैमरेंट मंत्री रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे, लेकिन देखिए 2023 में फिर से उसी सीर से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भाजपास सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्शा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की तरुपता और अखंता अक्चुम रखूंगा मैं 36 गराज के मंतरी के रूप में अपने कर्टप्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सहे 36 गराज के मंतरी के रूप में मेरे विचार्ट के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे याथ होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंतरी पत्ति पद और गुपनीता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के में ले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंग से राजनीती की शुरुआत की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाचपा सबकार में भाचपा कारिकाल में मंतरी पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सब्सक्राइब एक सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चिले गए है दोहजार तीन में पहली बार विधायक बड़ा श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्तरधा पुरुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पचपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवयों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं परत्यच्छ अपरत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसूचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोक स्वास्ति आंत्र की विभाग को इन्होंने समाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन फिर लखनलाल देवांगन का होगा बिल्कुल और फिर नरायनपुर विधानसभा सीट से ही विधायक चने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बन 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और श्री लखनलाल देवांगन मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची, सरद्धा और निश्था रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखन्ता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का सरद्धा पुर्वक और सुध अंत करण्ड से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात, अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार न्याई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टब्यों के समयोग निर्वाहन के लिए ऐसा करना अप्रिक्षित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनियता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाजवा गया है 2005 में जैसा के राहूल बता रहे थे कोर्बा नगर निगम के महापौर भी रहे चतीजकर भाजपा के उपाध्यक्ष भी रहे हैं पारशत से राजनीती की शुरुवात इनों ने की है अकांग्षा और अब छटवा क्रमांग श्याम बिहारी जैसवाल का होगा फिलाल राज्यपाल से वो मिल रहे हैं पैर शुकर उन्होंने आशिरवाद लिया श्री श्याम बिहारी जैसवाल मैं स्याम बिहारी जैसवाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूं कि जो भिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नहींता है सरगुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगड से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कॉरबा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाश्पा प्रदेश के बाद अस्ताक्षर फिर जाके आशिर्वाद लेंगे अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है भाश्पा कोर्वा जिला संगठन प्रभारी भी रह चुके हैं कदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके है श्री ओपी चौधरी तालियां बज रही है ओपी भाईया भी सनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूँगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विस है 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चली ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Awards से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है जैसे कि हम एक संतिलंग की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोष तो उस युवा जोष को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुच रहे है मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रधा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रध्धा पूर्वक और सुध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षी थो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी भले ही पूरे कैबिनेट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है एक मात्र महिला विधायक है लक्ष्मी राजवाडे जो धाई महिने पहले टिकट मिला था इनको धाई महिने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्ष्मी राजवाडे भटगाओं विधानसबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सद ध्यक्ष्वी रही और दोहजार बीस में जिला पंचायव सदस्य दोहजार तेज में भटगाउ से विधायव और अब मंत्री पत की शपत और अब नवे मंत्री को बुलाए जाएगा टंकराम वर्मा जी को टंकराम वर्मा मैं टंकराम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखण्ड़ता अक्षुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्रमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं तंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय छतिसगर राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंक राम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत ले चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है अजनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलाओदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया सिया मिश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर शरुलास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थ थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्री पत्की और गोपमेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हारी चंदन से आशिरवाद लेते हुए और राहुल जितने भी नौव विधायत थे समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महुदे आज का कारिक्रम समात हुआ और शपत ग्रहन समारो संपन उस्क्रूशिव तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदन और उनके साथ मंत्र मौजूद हैं सियम विश्णू देव साय और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक ज करने के लिए क्या कुछे आपकी अनुमती होने है मंत्री कर अपने पत तथा गोगनीता की हिए यहां उपस्थित इन्वेदन है कि के मंत्री करनों भरन द्भ dedication कि शिरी अग्रवाल पहले क्रमांग पर ब्रिज मोहन अगरवाल, 1990 से आज तक विधायक है, 15 साल बनक्री रहे हैं, उन्हें शपत लेना है, पहले क्रमांग पर उनका नंबर है तुनाय पुर्दक्षिन सीफ से लगातार चित कर आपे रहे हैं, एमकॉम इनों ने किया है कि मैं विधी द्वारा स्थापिक भारत के सर्धान के प्रती, सत्री सद्धा और लिष्टा रखूँगा, मैं भारत की क्रभूता और अखंड़ता अंचुन रखूँगा, मैं शत्रीजगर राट्य के बनवी के रूप में अपने कर्तवयों को सद्धा पुर्वत और सुर्ज पच्छपाद, अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती, सविधान और विधी के अनुसान न्याय करूँगा मैं ब्रिजमोहन अग्रवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय शत्रीजगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अट्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्वत के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संचुचितिया प्रकट नहीं करूँगा पद और गोपनियता की शपत ब्रिजमोहन अग्रवाल ने ले ली कुशल रनीतकार और 15 साल से मंत्री और 1990 से लगातार विदायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर जब तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्यपाल और मुख्यमंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब आश्पा सवकार में चौथी बार की मंत्री बन चुके है श्री रामविचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेताम में गिंती रामनुजगंद सीट से वर्तमाद में रामविचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूँ कि मैं विधित वारस थाफित भारत के समिधान के प्रती सची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता असुष्ण रखूंगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतब्यों का सरधा पुरवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी परकार के लोगों के प्रती सविधान और भी धीक अनुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठात से परतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा पादवर गोपनिता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्य सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्राले समाल चुके हैं और आप पादवर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं भाजपास सरकार में भी क्याबरेंट मंत्री रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे, लेकिन देखिए 2023 में फिर से उसी सीर से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भाजपास सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की दरुपता और अखनता अक्चुम रखूंगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे याद होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगर नहीं करूँगा अपने भी मंतरी पत्ति पद और गुपनिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुआ की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्भक्ष भी रहे और अब एक बार पिर इन्होंने भाचपा सक्कार में भाचपा कारिकाल में मंतरी पत् बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा क्रमान केदार कश्यप जी का होगा सुबाब एक सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हराकर ये विधायक चुने गए है दोहजार तीन में पहली बार विधायक बने श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा मैं छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का स्तरद्धा पुरुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूंगा तथा मैं भै या पचपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं परत्यच्य अपरत्यच्य रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूंगा अब ये भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसू चित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003-2008 और 2013 में भी रमन सरकार में काबनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए ते लेकिन पच्वा कर्मा लखनलाल दिवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसवा सीट से ही विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और श्री लखनलाल देवांगन मैं मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूं की विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्छपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अव्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपत लीप पद और घोपनियता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय यह लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाजवा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नया करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूं कि जो बिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्ट्री से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनुबवी नेता है सर्गुझा संभाग से एक और मंत्री मनेंगर से जीत कराए श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोरभा जिला संगठन के प्रभारी रहे है और भाजपा किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्षवी रहे साल 2020 में अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है तो भाजपा कोर्भा जिला संगठन प्रभारी भी रह चुके है कदावर नीता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सुनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चली ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एड्यूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बड़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से नवाजी जा रहे है पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे है कि अनुभाव के साथ युवा जोष तो उस युवा जोष को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुच रहे है अब इस कैबिनित में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए OBC चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी राजवाडे मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक्त और सुध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षीत हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी भले ही पूरे कैबिनिट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप बिश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेत्र में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है और इनोंने कहा भी जब ये राम मंदर गई दर्शन करने के लिए कि मैंने आज भगवान राम से शक्ती मांगी है और देखिए उसका एक अंदास भी आज देखने को मिला और कितना खास हो जाता है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्ष्मी राजवारे एक लौती महिला मंत्री बन चुकी है मंत्रेपत की शपत उन्होंने ले ली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्री की अब ये मंत्री बनी है एक मात्र महिला विधायक है लक्ष्मी राजवारे जो धाई महीने पहले टिकट मिला था इनको धाई महीने पहले जो टिकट जारी किया गया था तो लक्ष्मी राजवाडे भटगाओं विधान सबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस से रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष्वी रही और 2020 में जिला पंचायत सदस, 2023 में भटगाओं से विधायक और अब मंतिपत की शप और अब नवे मंत्री को बुला जाएगा टंकराम वर्मा जी को अब छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति शमिधान और विधी के अन विशाए 36 राज्य के मंद्री के रूप में मेरे वीचार के लिए लाया जाएगा अध्या गयात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथो अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए टंक राम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्री पत की रहे चुके हैं आजनी के साथ मंत्री पत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया से ये विश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर और लास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्री पत की और गोपनेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हरी चुंदन से आशिरवाद ल के लिए क्या आपकी अनुमति है कि महोदे आज का कारिक्रम समात्थ हुआ और शपत ग्रहन समारो संपन्ह इस्क्रूसिव तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र पर मौजूद है सियम विश्विभू देव साय और बस अब शपत ग्रहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम करने के लिए क्या मुझे आपकी अनुमति करने के लिए यहां उपस्थित है निवेदन है कि कृपिया मंत्री गणों को पद एवं गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री भृजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भृजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल मंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है राय पुर्दक्षिन सीर्थ से लगा था जितकर आपे रहे हैं एमकॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा इस्थापि भारत के सद्धान के पती सद्धी सद्धा और लिष्टा रखूंगा मैं भारत की क्रमूता और अखंड़ता अक्शुन रखूंगा मैं सब्सक्राइब के रूप में अपने कर्टव्यों को सद्धा पुपत और सुझ अंत्य करेंचे निवहन करूंगा ज़ता मैं भै या सच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं ब्रिजमोहन अग्रवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय शत्तिसगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्शित हो मैं प्रत्यक्षत रूप से सच्चुतिया प्रकट नहीं करूँगा पद और गोपनियता की शपत ब्रिज मोहन अग्रवाल ने ले ली कुशल रन्नीतकार और 15 साल से मंत्री और 1990 से लगातार विधायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर जब तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब भाजपा सरकार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेता में किंती मैं राम विचार नेताम सत्य निश्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि मैं विधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सर्धा और निश्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुशन रखूंगा मैं 36 गर राजी के मंत्री के रुप में अपने कर्टब्यों का सरधा पुरुवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश की विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और भी धीक अनुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठा से परतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राजी के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्सित हो मैं परत्यक्ष अथ्वा आपरत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनिता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्या, सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिगर विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्रा ले सम्हाल चुके हैं और आप पादवर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं भाजपास सरकार में भी क्यामिरेंट मंत्री रहे हैं साल 2013 में रामान उजगन से चनाओ हारे, लेकिन देखिए, 2023 में फिर से उसी सीट से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भाजपास सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की तरुपता और अखंता अक्चुम रखूंगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुध्धा पुर्वक और सुध्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथ्वा मुझे यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के समर्थ निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्याच अथ्वा प्रत्याच रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंतरी पत्ति पद और गुपनिता की शपत लेली है नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुवात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार पिर इनोंने भाजपा सक्कार में भाजपा कारिकाल में मंतरी पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आभी क्सी बात है बड़ा दिन है दयालदास वगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए है दुहजार तीन में पहली बार विधायक बेश्यप श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्य का स्त्रद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छा अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन फिर लखनलाल दिवांगन का होगा मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीश रधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखन लाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकी ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्योग निर्वान के लिए ऐसा करना अप्रिक्षित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपत ली पद और घोपनी अता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं नवाजा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतब्यों का सरद्धा पुरुवक्त और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूं कि जो बिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवعों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पैक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनुबवी नेता है बिल्कुल सरगुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोरवा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मोरचा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में अब साथ में पर ओपी चौधरी को शपत लेनी है तो भाश्पा कोर्भा जिला संगठन प्रभारी भी रह चुके है कदावर नीता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सुनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलि यह ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके को इन्होंने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था यह एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है और आशिरवाद लेने के लिए पहुचे है अब इस बैबिनित में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुन ही का है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी राजवाडे मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुद्ध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवारे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षित हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं भले ही पूरे कैबिनेट में एक मात्र महिला हो लेकिन आत्म विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है यह मात्र महिला विधायक है लक्षमी राजवाड़े जो आजञे टिक जारी किया और अब नवे मंत्री को बोला जाएगा टंकराम वर्मा जी को मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूँगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती शमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा विशय 36 राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथो आप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंक राम वर्मा भी मंत्रीपत की शपत ले लिए और अकांग्षा यह आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप यह उनके पीए रहे हैं और आज मंत्रीपत की रवेश बैस के यह बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रीओं की पीए रहे चुके हैं आजुनी के साथ मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया से मिश्णों देव साह इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्रीपत की और गोपनेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्व भूशन हारी चुंदन से आशिरवाद लेते हुए और र नुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात्थ हुआ और शपत गहन समारो संपन्हों इस्क्रूजव तस्वीरे राजपाल विश्व भूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्पर मौचूद हैं सीम विश्व देव साय और बस अब शपत गहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जो है मंत्री कण अब उदिये मंत्री पत से नवाजा जा रहा है अब वो शपत ग्रहण करेंगे एक्स्कूद तस्वीरे अप दिखा है हम आपको दिखा रहे हैं आई अनुमती ली जा रहे है कि लिए यहां उपस्थित है कि कृपिया मंत्री कण ऐसे के निवेदर है पद एवं गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री ब्रिजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर ब्रिजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक हैं 15 साल मंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नमबर है कि मैं विधी द्वारा इस्थापि भारत के सद्धान के पती सद्धार लिष्टा रखूंगा मैं भारत की क्रमूता और अखंड़ता अख्शुन रखूंगा मैं 36 गया राकिके बनवी के रूप में अपने कर्दवियों को सद्धा पुबत और सुझ अंत्य करणचे निवहिन करूँगा ज़ता मैं भै या पच्छपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा पच्छपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय शत्तिसगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तबद के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करू पद और गोपनियता की शपत ब्रिज मोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रन्नीतकार और पंद्रा साल से मंत्री और उन्निस सुनब्बे से लगातार विडायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज जेपाल और मुख्य मंत्री से उन्ने आशिरवाद लिया है और अब भाजपा सरकार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे किंती मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि मैं विधित वारास थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सरधा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता असुष्ण रखूँगा मैं 36 गड़ राज के मंत्री के रुप में अपने करतव्यों का सरधा पुरवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी परकार के लोगों के प्रति समिधान और विधी के नुसार नय करूँगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गड़ राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के समयक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अथ्वा आपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्ताप्षर कर रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे लेकिन देखिए 2023 में फिर से उसी सीट से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भादवर सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांक्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इस वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की तरुपता और अखनता अक्षुम रखूँगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूँगा तथा मैं भै या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सद्धान और वीधी के अंसार नियाई करूँगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सहे 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे याद होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अपने भी मंतरी पत्ति पद और गोप्रिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुबात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाचपा सब्कार में भाचपा कारिकाल में मंतरी पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आभी क्सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए हैं 2003 में पहली बार विधायक बश्यप श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्त्रद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं परत्यच्छा अपरत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब यह भी मंत्री हो गया कांचा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्ति आंत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा करमा लखनलाल देवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसभा सीट से ही विधाइक चने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधाइक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और अभी वाग श्री लखनलाल देवांगन मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूँ कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीस रधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनी अता की मेयर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बहुत बढ़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाजवा गया है 2005 में जैसा के राहूल बता रहे थे कोर्वा नगर निगम के महापौर भी रहे चतीजकर भासपा के उपाध्यक्ष भी रहे है दो हजार पार्शत से राजनीति की शुरुवात इन्हों ने की है आकांक्षा बिल्कुल और अब छटवा क्रमांग श्याम बिहारी जैसवाल का होगा फिलाल राज्यपाल से हो मिल स्याम बिहारी जैसवाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक्त और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नया करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूं कि जो विसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं कर चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनुबवी नेता हैं सर्गुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कर आए श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश का अशिरबाद लेंगे अब सात् इता मनेंदगर के जाने माने चहरे सर्गुजा संभाग का प्रत्रिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सुनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विस है 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चली ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं और सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एडूकेशन हब बनाया और इसी लिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीट से विधाय के 2013 में चनाव हार गये थे लेकिन देखिए इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से ना वाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवाद चहरा है और कलेक्टर रहते हुए ओपी चोधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्ष्मी दाजवाडे मैं मैं लक्ष्मी दाजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुद्ध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना प्यक्षीत हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी भले ही पूरे कैबिनिट में एक मात्र महिला हो लेकिन आत्म विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है पार क्तिन हैं एक मात्र महिला विदृधायक है लक्ष्मिराजवारे जो जाए मही महीने पहले टिकट मिला था इनको द्याइव नेपहले जो टिकट जारी किया गया ता तो लक्षमी राजवाडे भटगाओं विधान सबाक शेत्रे से पहली बार की विधायक सूरजपुर जिला पंचायत की सदस्य रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष्वी रही और 2020 में जिला पंचायत सदस्य, 2023 में भटगाओं से विधायक और अब मंतिपत की और अब नवे मंत्री को बुला जाएगा टंकराम वर्मा जी को अब छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति शमिधान और विधी के अन दो विशाए 36 राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना चरूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए टंक राम वर्मा भी मंत्रीपत की शपत ले लिए और अकांग्शा यह आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप यह उनके पीए रहे हैं और आज मंत्रीपत की रवेश बैस के यह बड़ी बात है व युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया से मिश्णोदेव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हर शरूलास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशबाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टं जाहिर से बात है जिन माननी राज़िपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात हुआ और शपत गहन समारो संपन हो इसक्रूसिव तस्वीरे राज़िपाल विश्ट भूशन हरीचंदर और उनके साथ मंत्र पर मौजूद हैं सियम विश्नु देव साय और बस अब शपत गहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक ज करने के लिए क्या मुझे आपकी अनुमति करने के लिए यहां उपस्थित हैं निवेदन है कि कृपिया मंत्री गणों को पद एवं गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री भृजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भृजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल बंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है राइपुर दक्षिन सीथ से लगा था जितकर आपे रहे हैं एमकॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा स्थापिक भारत के सद्धान के पती सद्धार निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अंचुन रखूँगा मैं सब्सक्राइब के रूप में अपने कर्दव्यों को सद्धा पुबत और सुझ अंत्य करण्चे निवहन करूँगा ज़ता मैं भै या सच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं ब्रिजमोहन अग्रवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसए 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अटवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तबब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो मैं प्रत्यक्ष अटवा अटप्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करू पद और गोपनियता की शपत ब्रिज मोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रनीत कार और 15 साल से मंत्री और 1990 से लगातार विधायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताप्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब भाजपा सर्कार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे किंती मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि मैं विधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सरदा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुष्ण रखूंगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतव्यों का सरदा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी परकार के लोगों के प्रति समिधान और विधी के नुसार नय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो में परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा पादवर गोपनिता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्या, सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र, विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्राले सम्हाल चुके हैं और आप पादवर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं भाजपास सरकार में भी क्यावरेंट मंत्री रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चुनाओ हारे, लेकिन देखिए 2023 में फिर से उसी सीट से चुनाओ जीते और अब एक बार फिर भाजपास सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की तरुपता और अखनता अक्चुम रखूँगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का सुद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूँगा तथा मैं भै या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और विधी के अंसार नियाई करूँगा मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सहे 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार्ट के लिए लाय जाएगा अथ्वा मुझे याद होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगर नहीं करूँगा अब ये भी मंतरी पत्ति पद और गुपनिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुआत की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार पिर इन्होंने भाजपा सबकार में भाजपा कारिकाल में मंतरी पत की शपतली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आभी क्सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगील के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए है दुहजार तीन में पहली बार विधायक बढ़े है बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्त्रद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छा अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में क्याबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा करमांग लखनलाल दिवांगन का होगा मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूँ कि विधी के द्वारा इस्थापिक भारत के सविधान के प्रती सचीश रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंतरी के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखन लाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अप्रिक्षित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा लकनलाल दिवांगन भी मंतरी पत की उन्होंने शपत ली पद और घोपनी अता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंतरी पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंतरी जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बहत बड़ी रही और इसलिए देखिए श्री श्याम बिहारी जैसवाल का होगा फिलाल राज्यपाल से वो मिल रहे हैं पैर चुकर उन्होंने आशिवाद लिया श्री श्याम बिहारी जैसवाल मैं स्याम बिहारी जैसवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतब्यों का सरद्धा पुरुवक्त और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नया करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूँ कि जो बिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्टी से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनुभवी नेता है बिल्कुल सरगुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत कराय श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोरवा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा कोरवा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चहरे सर्गुजा संभाग का प्रत्रिन दित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्री पत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया भज रही है ओपी भाईया भी सुनाई दिये मैं लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चली ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाड़ा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रहबित इलाके को इन्होंने एडूकेशन हब बनाया और इसी लिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में पी-म एक्सिलेंस अवार्ट से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज किया और मंत्री पत्से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतुलन की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे हैं ओपी चौध मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंताकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षित हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे केबिनिट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप्विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जानी जाती है कि मैंने आज भगवान राम से शक्ति मांगी है और देखिए उसका एक अंदास भी आज देखने को मिला और कितना खास हो जाता है विश्रुदेव मंत्री बंडल है और लक्ष्मी राजवारे एक लौती महिला मंत्री बन चुकी है मंत्रेपत की शपत उन्हों ने ले ली है भटगाओ सीट से पहली बार की विधायक सबसे कम उम्रिकी अब ये मंत्री बनी है एक मात्र महिला विधायक है लक्ष्मी रही भाजपाब महिला मोर्चा की जिला ध्यक्ष भी रही और दोहजार बीस में जिला पंचाइप सदस्य दोहजार तीस में भटगाउं से विधायक और अब मंत्री पत्की शपत और अब नवे मंत्री को बुला जाएगा टंक राम वर्मा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के स्विधान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखर्णता अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्विधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय 36 राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंक राम वर्मा भी मंत्री पत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्री पत की रवेश बैस के हाँ ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुक के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशबाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंक राम वर्मा ये भी मंत्री पत की और गोपनेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हरी चुंदन से आशिरवाद लेते हु अब बिल्कुल जाहिर से बात है जिन माननी राजपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिकरम समात हुआ और शपत गहन समारो संपन उइस्क्रूसिव तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र पर मौचूद हैं सीम विश्णू देव साय और बस अब शपत गहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जो मौधे अपने पद तथा गुपनीता की शपत ग्रहन करने के लिए यहाँ उपस्तित निवेदन है कि कि रपिया मंत्री कणों को पद एवं गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं शुरी प्रिजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भृज मुहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल मंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है दनाय पुर्दक्षिन सीथ से लगा था जित कर आपे रहे हैं मैं कॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा स्थापिक भारत के सद्धान के पती सद्धी सद्धार लिष्टा रखूंगा मैं भारत की क्रभूता और अखंड़ता अख्शून रखूंगा मैं 36 गया राचिके बनदी के रूप में अपने कर्दव्यों को सद्धा पुर्वत और सुझ अंत्य करणचे जिवहिं करूँगा ज़ता मैं भै या पच्छपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा पच्छपाद अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं ब्रिजमोहन अग्रवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय शत्तिसगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सभ्षय निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करूँगा अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अकांचर तक यह और चारिक्ता पूरी नहीं होगी हस्ताक्षर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्य पाल और मुख्य मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब भाजपा सर्कार में चौथे बार की भी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम मैं राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि मैं विधित वारा स्थाफित भारत के समिधान के प्रती सची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता असुचन रखूंगा मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतव्यों का सरधा पुरवक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तो था मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के नुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठा से परतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के समयक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो मैं परत्यक्ष अथ्वा आपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादर गोपनिता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्य सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिग्र विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्राले समाल चुके हैं और आप पादर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्तापशर कर रहे हैं भाजपास सरकार में भी कैमरेंट मंत्री रहे हैं साल 2013 में रामन उजगन से चनाओ हारे, लेकिन देखिए, 2023 में फिर से उसी सीर से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भाजपास सरकार में मंत्री पत की शपत ले चुके हैं तीसरा क्रमांक अकांग्शा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के पती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की तरुपता और अखनता अच्चुम रखूँगा मैं 36 राज के मंतरी के रूप में अपने करतब्यों का सुध्धा पुर्वक और सुध्ध अंदिकरन से निर्वान करूँगा तथा मैं भै या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सर्दान और विधी के अंसार नियाई करूँगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अपने भी मंतरी पत्ति पद और गुपनिता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के में ले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुबात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुचित जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इन्होंने भाचपा सबकार में भाचपा कारिकाल में मंतरी पत की शपत ली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा सुब आभी इकसी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए है दोहजार तीन में पहली बार विधायक बश्यप श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के समिधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं च्छतिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्त्रद्धा पुरुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं परत्यच्छा अपरत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब यह भी मंत्री हो गया कांचा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनुसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्ति आंत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन पच्वा करमा लखनलाल देवांगन का होगा और पिर नरायनपुर विधानसवा सीट से ही विधायक चने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधायक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाओ जीते और अभी वाग श्री लखनलाल देवांगन मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीस रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनी अता की मेयर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हरा कर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाजवा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नया करूंगा मैं स्याम भी हरी जैसवाल इस्वर की सबत लेता हूँ कि जो भिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्ट्री से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनभवी नेता हैं सर्गुजा संभाग से एक और मंत्री मनेंदगर से जीत करा है श्याम बिहारी जैस्वाल भाजपा कोर्बा जिला संगठन के प्रभारी रहे हैं और भाजपा किसान मुर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाजपा प्रदेश का अस्ताक्षर फिर जाके ओपी चौधरी को शपत लेनी है तो भाजपा कोर्बा जिला संगठन प्रभारी भी रहे चुके हैं कदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चहरे सर्गुजा संभाग का प्रतनिदित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोन रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विस है 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्व अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चली ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन दंतेवाडा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रहाबित इलाके को इनोंने एडूकेशन हब बनाया और इसलिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड़ बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीट से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है OBC चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुचे है राज़वार का अब इस केविनित में एक मात्र जो महिला है उन्हें शपत लेना है अगला क्रमान कुनी का है और कलेक्टर रहते हुए OBC चौधरी ने कई लेखनी कारी किये जैसा कि राहुल बता रहे थे श्रीमती लक्षमी दाजवाडे मैं मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक्त और सुध अंतहकरण शे निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षी थो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी भले ही पूरे कैबिनेट में एक मातर महिला हों लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है जो राही महिने पहले टिकट मिला था इनको नारी महिने पहले जो जारी किया गया था तो लक्षमीराजबारे भटगाओं विधाणसभाक शेत्र से पहली बार की विधायक सूरजपर जिला-पंचायद की ञदत से रही और 2020 में जिला पंचायक सदस्य, 2023 में भटगाउ से विधायक और अब मंत्री पत की शपत को नहीं दिए। मैं भारत की प्रगुता और अखण्डता अक्छुन्य रखूंगा। मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा। तथा मैं भै या पक्छपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती शमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा। मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय शत्यसगर राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा। चलिए टंक राम वर्मा भी मंत्रीपत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्रीपत की रवेश बैस के हाँ ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रियों की पीए रहे चुक से हर शरुलास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंक राम वर्मा ये भी मंत्रीपत की और गोपनिता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हरी चुंदन से करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात हुआ और शपत गहन समारो संपन उस्क्रूसिफ तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्र मौचूद हैं सियम विश्णू देव साय और बस अब शपत गहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विधायक जोने मं अब वो शपत ग्रहन करेंगे एक्स्क्रूसिफ तस्वीरे आप दिखा रहे हम आपको दिखा रहे हैं आई बसी पूर पर शाय मंत्री कंड अपने पत तथा को पनीता की शपत ग्रहन करने के लिए यहां उपस्थित हैं निवेदन है कि क्रपिया मंत्री कड़ों को पद एवं गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री भृृजमोहन अगर्वाल पहले क्रमांग पर भुर्ज मुहन अगरवाल, 1990 से आज तक विधायक है, 15 साल बनक्री रहे हैं, उन्हें शपत लेना है, पहले क्रमांग पर उनका नंबर है प्रदक्षिन सीफ से लगातार चित कर आपे रहे हैं, एमकॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा स्थापिक भारत के सर्धान के प्रती, सत्री सद्धा और लिष्टा रखूँगा, मैं भारत की क्रभूता और अखंड़ता अंचुन रखूँगा, मैं 36 राट्य के बनवी के रूप में अपने कर्तवयों को सद्धा पुद्वत और सुर्ज अंत्य करूँगा, जथा मैं भै या सच्छपाद, अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती, सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा, मैं ब्रिजमोहन अगरवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय शत्य गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा, अत्वा मुझे ग्यात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्वत के सिवाए, जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अत्वा अत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नही अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा, अब देखिए मिल रहे हैं, राजजेपाल और मुख्यमंत्री से उन्हें आशिरवाद लिया है, और अब भाजपा सर्कार में चौथी बार की भी मंत्री बन चुके है, श्री राम विचार नेताम, आदिवासियों में सुल्जे हुए नेताम में किंती, में राम विचार नेताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ, कि मैं विधित वारा स्थापित भारत के समिधान के प्रती सची सरधा और निष्ठा रखूँगा, मैं भारत की प्रभुता और अखंता असुशन रखूँगा, मैं 36 गर राज के मंत्री के रुप में अपने करतब्यों का सरधा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा, तो था मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेश की विना सभी परकार के लोगों के प्रती समिधान और भीधी के नुसार नयाय करूँगा, मैं ताम सत निष्ठात से परतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा, अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया, बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो, मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा। लेकिन देखिए, 2023 में फिर से उसी सीर से चनाओ जीते और अब एक बार फिर भाटपास सरकार में मंत्री पत्की शपत ली चुके हैं। तीसरा क्रमांक अकांग्षा देयाल दास बगेल का होगा। श्री देयाल दास बगेल मैं देयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापित भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा। मैं भारत की दर्वता और अखनता अक्चुम रखूंगा। मैं चतिसगर राज के मंतरी के रूप में अपने कर्टब्यों का सद्धा पुर्वक और सुद्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा। तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवधान और वीधी के अंसार नियाई करूंगा। मैं दयालदास भगेल हिस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे व्यात होगा। उप से किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के समयक्त निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो, मैं प्रत्याच्छ अथवा अप्रत्याच्छ रूप से संसुचित या प्रगड नहीं करूँगा। अपने भी मंत्री पत्त की पद और गोपनीता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंत्राले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुआत की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंत्री भी रहे अनुसुची जाती विकास प्राधिकरण की उपाध्भेक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इनों ने भाज़पा सक्कार में भाज़पा कारिकाल में मंत्री पत्त की शपतली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा करमान केदार कश्यप जी का होगा अब एकसी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए है 2003 में पहली बार विधायक बश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूँगा मैं छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवय का स्तरधा पुरुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूँगा तथा मैं भै या पचपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं परत्य छ प्रत्य रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंत्री हो गया कांचा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसू चित जाती विकास पिछड़ा वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003-2008 और 2013 में भी रमन सरकार में काबनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाव हार गए ते लेकिन पच्वा कर्मा लखनलाल दिवांगन का होगा और फिर नरायनपुर विधानसभा सीट से ही विधाइक चुने गए हैं 2003 में पहली बार भानपुरी से विधाइक बने 2008-2013 में नरायनपुर से चनाव जीते और श्री लखनलाल दिवांगन मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी अभ्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपतली पद और घोपनी अता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं रवाजवा गया है श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडदा अच्छुन्य रखूंगा मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नया करूंगा मैं स्याम भी हरी जैस्वाल इस्वर की सवत लेता हूं कि जो बिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ती या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए श्याम बिहारी जैस्वाल भी अब मंत्री हो गए पड़े लिखे हैं केमिस्ट्री से मिस्टी किया है दूसरी बार के मेले हैं और सभापती पटल पर रखे गए पत्रों का परिक्षण करने संबंदी समिती में रहे भी हैं अनुबवी नेता है प्रब कोल सरगुजा संभाक से एक और मंत्री मनेंदगळ से जीत कराय श्याम बिहारी जैसवाल भाजपा कोरबा जिला संगठन के प्रभारी रहे है और भाज़पा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे साल 2020 में भाज़पा कोरवा जिला संगठन प्रभारी भी रह चुके हैं कदावर नेता मनेंदगर के जाने माने चहरे सरगुजा संभाग का प्रतिन दित्व अब ये भी करेंगे मनेंदगर से विधायक बने और अब मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं श्री ओपी चौधरी तालिया बज रही है ओपी भाईया भी सुनाई दिये मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोण रखूँगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूँगा मैं मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विस है 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष पत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा चलिए ओपी चौधरी भी मंत्री बन गए रायपूर कलेक्टर की कहानी तो सब बताते हैं सुनाते हैं लेकिन धंतेवाड़ा के जब कलेक्टर रहे तो नकसल प्रभावित इलाके कोईनों ने एड्यूकेशन हब बनाया और इसी लिए आकांग्षा ततकालीन मनमुहन सरकार में 2011 वारा में PM Excellence Award से नवाजा गया था ये एक बहुत बढ़ी बात थी और सिर्फ 42 साल के हैं 2018 में कलेक्टरी छोड बीजिपी में शामिल हुए राइगर सीड से विधाय के 2013 में चुनाव हार गये थे लेकिन देखिए अब इस बार बड़ी जीत दर्ज की और अब मंत्री पत्से नवाजी जा रहे हैं पार्टी में OBC वर्ग का युवा चेहरा है और जैसे कि हम एक संतिलन की बात कर रहे हैं कि अनुभाव के साथ युवा जोश तो उस युवा जोश को लीड कर रहे है ओपी चौधरी और आशिरवाद लेने के लिए पहुचे है मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रधा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रध्धा पूर्वक और सुध अंतहकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना प्यक्षीत हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी भले ही पूरे कैबिनेट में एक मात्र महिला हो लेकिन आप विश्वास की कमी नहीं है और ये अपने शेतर में तेश तर्रार महिला नेत्री के रूप में जाती है यह एक मात्र महिला विद्हायक है लक्षमी राजवारे जो धाइ महिने पहले टिकट मिला था हिनको धाइ महिन Administration of मइने पहले जारी किया था ग्वार कि विधायक सूरजपूर जिला पंचायट की सदस से रही भाजपाम महिला मोर्चा की जिला अध्यक्षभी रही और दोहजार बीस में जिला पंचायक सदस्य, दोहजार तीस में भढ़गाउ से विधायक और अब मंत्री पत की शपत की नहीं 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 मंत्री को बुलाए जाएगा टंकराम वर्मा जी को श्री टंकराम वर्मा मैं टंकराम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधीद्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और रिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रगुता और अखण्ड़ता अक्छुन्य रखूंगा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्छपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती स्रमिधान और विधी के अनुसार नियाए करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विषय च्छटिसगर राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा चलिए टंकराम वर्मा भी मंत्रीपत की शपत ले लिए और अकांग्षा ये आज जो शपत लिए चौथे क्रमांग पर केदार कश्यप ये उनके पीए रहे हैं और आज मंत्रीपत की रवीश बैस के ये बड़ी बात है वाकई तो जिन मंत्रीओं की पीए रहे चुके हैं आजनी के साथ मंत्रीपत की शपत ले चुके हैं बलावदा बाजार से जीत कर आए हैं युवा चेहरे और कल हमने देखा कि जब इनके नाम का एलान किया गया से हैं विश्णो देव साय ने जब जानकारी दी तो किस तरह से हरशनों लास के साथ इनके जो जितने भी समर्थक थे परिजन थे खुशिया बाट रहे थे आतशवाजी के साथ उन्होंने जश्ट मनाया टंकराम वर्मा ये भी मंत्रीपत की और गोपनेता की शपत ले चुके हैं राजपाल विश्विभूशन हारी चुंदन से आशिर आपकी अनुमती है महोदे आज का कारिक्रम समात्थ हुआ और शपत गहन समारो संपन्ह इस्क्रूशिव तस्वीरे राजपाल विश्विभूशन हरी चंदर और उनके साथ मंत्पर मौजूद हैं सीम विश्विभूशन देव साय और बस अब शपत गहन समारो की जो भी प्रक्रिया है वो शुरू होने वाली है एक एकर तमाम विध करने के लिए क्या मुझे आपकी अनुमति करने के लिए यहां उपस्थित हैं निवेदन है कि कृपिया मंत्री गणों को पद एवं गुपनीता की शपत ग्रहन कराएं श्री भृजमोहन अगरवाल पहले क्रमांग पर भृजमोहन अगरवाल 1990 से आज तक विधायक है 15 साल मंत्री रहे हैं उन्हें शपत लेना है पहले क्रमांग पर उनका नंबर है राय पुर्दक्षिन सीर्थ से लगातार जित कर आपे रहे हैं एमकॉम इनोंने किया है कि मैं विधी द्वारा इस्थापि भारत के सद्धान के पती सद्धार निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंड़ता अंचुन रखूंगा मैं अचिजग्र राचिके बन्दी के रूप में अपने करत्यों को सद्धा गुपर और सुझ अंता करण्चे निवहिं करूंगा मैं भै या प्रचपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसार न्याई करूंगा पच्छपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सविधान और विधी के अनुसान न्याय करूँगा मैं ब्रिजमोहन अग्रवाल इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसाए 36 गार राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब्बत के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्टवियों के सम्म्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना पेख्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संचुतिया प्रकट नहीं करूँगा पद और गोपनियता की शपत ब्रिज मोहन अगरवाल ने ले ली कुशल रनीटकार और पंद्रा साल से मंत्री और 1990 से लगातार विधायक अब दूसरा क्रमांग राम विचार नेताम का होगा अगांचाजर तक यह और चारिकता पूरी नहीं होगी हस्ताचर की अब देखिए मिल रहे हैं राज्यपाल और मुक्ष मंत्री से उन्होंने आशिरवाद लिया है और अब भाज्पा सरकार में चौथी बार की वी मंत्री बन चुके है श्री राम विचार नेताम आदिवासियों में सुल्जे हुए नेतामे किंती अपने कर्टब्यों का सरधा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूँगा तो था मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश की विना सभी परकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के नुसार नयाय करूँगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निश्ठा से परतिग्यान करता हूँ कि जो भी से 36 गर्राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेख्तिया बेख्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निरोहन के लिए ऐसा करना बेख्सित हो मैं परत्यक्ष अत्वा आपरत्यक्ष रुप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा पादवर गोपनिता की शपत लेली बहुत लंबा अनुभव आदिन कल्यान, राज्य सुग्री, जेल, सहकारिता, पंचायत, ग्रामिगर विकास, बिधी, जल, संसाधन, तमाम मंत्रा ले संभाद चुके हैं और आप पादवर गोपनिता की शपत लेने के बाद हस्ताक्षर कर रहे हैं तीसरा क्रमांक अकांग्षा दयाल दास बगेल का होगा श्री दयाल दास बगेल मैं दयाल दास बगेल इसवर की सपत लेता हूं कि मैं विदी द्वारा इस्थापि भारत के सवधान के प्रती सच्ची सद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की दुपता और अखनता अक्चुम रखूंगा मैं शटिसगर राज्च के मंत्री के रूप में अपने कर्टब्यों का सुध्धा पुर्वक्त और सुध्ध अंदिकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भय या पर्चपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सुधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो भी सह 36 गर राज के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में मैं अपने कर्टब्यों के सम्रेक निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्याच अथवा अप्रत्याच रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूँगा अब ये भी मंतरी पत की पद और गुपनीता की शपत ले लिए नावगर से जीत के आए हैं तीन बार के मेले रहे हैं मंतराले समहला है सरपंच से राजनीती की शुरुवात की है 2015 में से कारिता संस्कृति और परियर्टन मंतरी भी रहे अनुसुची जाती विकास प्राधिकरन की उपाध्धक्ष भी रहे और अब एक बार फिर इनोंने भाचपा सक्कार में भाचपा कारिकाल में मंतरी पत की शपतली है बिल्कुल हस्ताक्षर कर रहे हैं चौथा क्रमान केदार कश्यप जी का होगा सुभाविक सी बात है बड़ा दिन है दयालदास बगेल के लिए गुरु रुद्र कुमार को हरा कर ये विधायक चुने गए है दोहजार तीन में पहली बार विधायक बड़ा श्री केदार कश्यप बस्तर का बड़ा चेहरा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा मैं छत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्त्रद्धा प्रुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान करूंगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय छत्तिगर राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यच्छा अप्रत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रगट नहीं करूंगा अब ये भी मंत्री हो गया कांग्शा एक बार फिर से बस्तर का बड़ा चेरा है अनसुचित जाती विकास पिछला वरग और अल्प संख्यक विकास लोग स्वास्तियांत्र की विभाग को इन्होंने सम्हाला है बखुबी और 2003, 2008 और 2013 में भी रमन सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे हैं 2018 में नरायनपुर सीट से चनाओ हार गए थे लेकिन फिर लखनलाल दिवांगन का होगा मैं लखनलाल दिवांगन इस्वर की सपत लेता हूँ कि विधी के द्वारा इस्थापिक भारत के सविधान के प्रती सचीस रधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधिक अंसार नियाई करूंगा मैं लखन लाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति अव्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्योग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथवा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा लकनलाल दिवांगन भी मंत्री पत की उन्होंने शपत ली पद और घोपनी अता की मेर रहे हैं फुटपात पर कपड़े की दुकान एक समय ये लगाया करते थे और आज मंत्री पत की शपत ले रहे हैं और कोर्बा सीट से वर्तमान विधायक है पूर्व मंत्री जैसिंग अगरवाल को हराकर विधायक बने हैं जीत बेहत बड़ी रही और इसलिए देखिए अब मंत्री पत से नहीं नवाज़ा गया है शच्री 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 ये बना विधायक है